नमस्कार और स्वागत है आप सभी का RANKERS GURUKUL यूट्यूब चैनल में। This is Radhika Gupta. आशा करूंगी आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। और आज के इस सेशन में हम लोग करने वाले हैं आपके RRB ALP जो 2018 में आपका आखिरी पेपर हुआ था, उससे संबंधित सभी पिछले वर्ष के सभी सवाल। यानी कि आज के सेशन में हम ये अंदाज़ा लगाएंगे और बहुत ही शानदार तरीके से ये क्लास लंबी जाने वाली है। हम पता करेंगे कि किस प्रकार से आपके पहले सवाल पूछे जा चुके हैं और अगला जो स्तर है वो हम किस प्रकार से अपनी तैयारी को आगे लेकर के बढ़ें और क्या आपके एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस यहाँ पर रह सकते हैं। तो सभी आ गए हैं, सभी को नमस्कार, गुड इवनिंग, राम राम। अपने दोस्त यार भाइयों बहनों सभी तक पहुंचा देना अपनी इस क्लास को, ताकि उनके साइंस में ये जो दुख दर्द पीड़ा बनी हुई है कि कैसे हल होगा, साइंस के आपके पूरे 20 से 25 नंबर के जो सवाल आने वाले हैं उन सभी की तैयारी आपको RANKERS GURUKUL यूट्यूब चैनल पर डेली कराई जा रही है। और उसी के साथ एक चीज़ आप सभी को यहाँ बताना चाहूँगी, दो दिन से लगातार आप सब देख रहे हो कि भैया एएलपी में जो पदों की संख्या है इसको बढ़ाने के लिए मांग की जा रही है। ट्विटर कैंपेन आपका जारी है, निराश नहीं होना है, परेशान नहीं होना है। आज देखें तो पूरे टॉप थर्टी में भी कहीं नजर नहीं आ रहा है ये हैशटैग, तो भाई लगातार इस हैशटैग को करते रहो, इंक्रीज railway ALP vacancy. ध्यान दीजिए, किसी दोस्त यार ने किया हो उसका कॉपी पेस्ट कर दीजिए, लेकिन करते रहिए। कोई समय सीमा नहीं है कि सिर्फ कल ही करना था, कल से शुरुआत हुई थी। आपके रेलवे की वैकेंसी की संख्या निश्चित तौर पे बढ़नी चाहिए और उसी के लिए डिमांड की जा रही है। तो सभी इस चीज़ को लगातार करते रहें बिना परेशान हुए। बाकी सेशन में आज हम बढ़िया तरीके से सवालों को लगाएंगे। तो सभी तैयार हो? एक बार मुझे जल्दी से बता दो भाई, सब तैयार हो कि नहीं? एक बार फटाफट से बताएंगे। और इसी के साथ आज के कुछ क्वेश्चंस में पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर, energy possessed by an object by a position on configuration is called as. किसी वस्तु के विन्यास की स्थिति के द्वारा धारण की गई जो ऊर्जा होती है उसे हम यहाँ पर क्या कहते हैं। अगेन बता दूं, पेपर पिछले पांच वर्षों में तुम भी जानते हो नहीं हुआ मैम, आखिरी पेपर 2018 में हुआ था और वही सवाल हम आपके आज के सेशन में यहाँ पर करने वाले हैं। ठीक है, तो एक बार फटाफट से कर देंगे अपने आंसर को। और हाँ, कॉपी पेन लेकर बैठना कि कम से कम आज की ये क्लास आपकी लंबी चलेगी। आप सभी साथी जितने भी सवाल को गलत करते हो अपने अंदाजे को लेकर चलना कि हमने कितने क्वेश्चंस को गलत किए। ये पीडीएफ आप लोगों को क्लास के बाद RANKERS GURUKUL के टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध करा दी जाएगी, तो वहां से आप अपनी पीडीएफ लेकर फिर से एक बार गलतियों को दोहराना जरूर से। ये नहीं कि मैम पढ़ दिया बंद कर दी वीडियो खत्म बात, क्योंकि ये हर एक पार्ट, हर एक सवाल और हर एक कॉन्सेप्ट तुम्हारे लिए अभी नहीं एग्जाम में बहुत महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो ज़रूर से अपनी कॉपी पेन लेकर बैठ गए हैं। देखो कुछ आंसर अभी भी सी आ रहे हैं, कुछ कह रहे हैं मैम बी होगा। फिलहाल वो कह रहा है किसी पोजीशन की वजह से जो ऊर्जा आपकी स्थिति आपके पोजीशन से धारण की जाती है, उसको हम यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी कहते हैं। सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। भाई मोशन थोड़ी कर रहे हो, तुम कह रहे हो मैम मैं लिख रहा हूँ, मैं चल रहा हूँ, मैं गाना गा रहा हूँ, तुम कुछ मूवमेंट कर रहे हो जहाँ तुम्हारी बॉडी में मोशन हो रहा है, तब आपकी काइनेटिक एनर्जी होती है, तब उसे हम गतिज ऊर्जा कहते हैं, गति हो रही है। नहीं है तो उसको हम यहाँ पर आपके पोटेंशियल एनर्जी का नाम यहाँ देते हैं। क्लियर है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। पहले ही सवाल में जो बहके हैं भैया। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, इनमें से किस कंपाउंड के पास डबल बॉन्ड पाया जाता है? दोहरा बंधन किस कंपाउंड में उपस्थित होता है? जल्दी से बताइए। कर दो भाई जल्दी जल्दी से आंसर एक बार। इथीन, ईथेन, एसिटाइलीन या फिर मीथेन। आपको पता है बंधन तो प्यार का भी होता है, लेकिन यहाँ ना केमिस्ट्री में चीजें बिगड़ जाती हैं। यहाँ केमिस्ट्री के अंदर डबल बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड और आपका ट्रिपल बॉन्ड उपस्थित होता है। बात कर रहा है डबल बॉन्ड की, तो आप जानते हैं कि डबल बॉन्ड जो बनता है वो हमारा एल्कीन के द्वारा बनता है और एल्कीन के नाम के पीछे लगा होता है ई एन ई। पहचानने के लिए मैडम मुझे कुछ देखना ही नहीं है, मैंने देखा ई एन ई लगा हुआ है, सिर्फ पहला ऑप्शन मेरा यहाँ पर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा कि मैंने कह दिया इथीन यहाँ पर सही हो जाएगा। मीथेन की तरफ जा रहे हो तो मीथेन क्या होता है, ये देखो मीथेन क्या होता है भैया, पहला सिंगल बॉन्ड लगा होता है, सी एच फोर को कहते हैं मीथेन। ये सिंगल बॉन्ड का एक एल्केन है जिसका common formula C N H two N plus two कहा जाता है। एल्कीन का होता है C N H two N और एल्काइन तीसरा होता है जिसमें ट्रिपल बॉन्ड उपस्थित होता है आपका, और उसका फॉर्मूला होता है C N H two N minus two. इसे हम यहाँ पर नाम देते हैं एल्काइन का। तो डबल बॉन्ड पूछ रहा है भाई, ट्रिपल बॉन्ड तो नहीं पूछा, ना ही पहला आपसे सिंगल बॉन्ड के बारे में पूछा है। क्लियर है? चलिए अगला सवाल है, इनमें से किसके पास डाइकॉट प्लांट्स के कैरेक्टरिस्टिक्स यानी कि विशेषताएं नहीं है? ध्यान से पढ़ेंगे सवाल को। निम्न में से कौन द्विबीजपत्री पौधों की विशेषता देखी नहीं जाती है? कर दो भैया आंसर। पहला कह रहा है इन प्लांट्स के पास फिब्रस रूट है। दूसरा, इन प्लांट्स के पास दो कॉटिलिडॉन होते हैं, ठीक है, टू कॉटिलिडॉन कह रहा है, दो बीजपत्र होते हैं। These plants have reticulate venation, या फिर इनके पास कोई टैप रूट सिस्टम दिखाई देता है, या फिर इनके पास कोई टैप रूट सिस्टम दिखाई देता है। हाँ भाई जल्दी से बताओ। देखिए आपके लिए रेलवे एएलपी में ना सभी RANKERS GURUKUL के टीचर्स, पूरी टीम आप सभी के साथ है। लगातार आपके लिए जो हैशटैग है उसके बारे में आपको भी बताया जा रहा है, प्रॉपरली आपको पूरी तरह से सपोर्ट दिया जा रहा है। काम बस तुम्हें एक यहाँ पर करना है कि बिना हताश हुए लगातार अपने उस हैशटैग को भाई ट्वीट करते रहो बढ़िया तरीके से। ये नहीं कि मैम समय क्या है कि सिर्फ कल ही करना था, आज करो कल भी करो, लगातार इस चीज़ को यहाँ करते रहो। मुद्दा जब तक नज़र में नहीं आएगा आपकी बात सामने नहीं आ पाएगी, कहीं ना कहीं उसे दबाया भी जा रहा है। तो फिलहाल के लिए उस हैशटैग को ज़रूर से पहुंचाते रहिए। इनमें से कौन सी विशेषता नहीं है? अरे भाई ये देखो, द्विबीजपत्री, पहले ही उसने क्या बोला, द्विबीजपत्री। तो देखो दो कॉटिलिडॉन है मैम, ये बात बिल्कुल सही होगी। रेटिकुलेट वेनेशन है, ये भी बात बिल्कुल सही होगी। क्यों होगी? क्योंकि मैंने ना यहाँ पर क्या लगाया, मैंने कहा मुझे बिल्कुल नहीं पता था मैम इस सवाल का उत्तर, मैंने एलिमिनेशन मेथड लगाया। उसने बोला फिब्रस रूट भी होते हैं, टैप रूट भी होते हैं, भाई तो इसका मतलब इन दोनों में से एक ही होगा, क्योंकि या तो जड़ों में टैप रूट सिस्टम होता है या फिर फिब्रस रूट होता है। देखो जरा इधर, अगर जड़ जो है वो एक ही हिस्से से प्रॉपर फैलती हुई नजर आ रही है, इसको कहते इसको कहते हैं फिब्रस रूट सिस्टम। कहाँ पाया जाता है? एक बीज पत्री में पाया जाता है, यानी कि मोनोकॉट्स में पाया जाता है। तो भैया यहाँ डाइकॉट की मतलब अगर मैं द्विबीजपत्री की बात करूं तो इनके पास क्या नजर आएगा? टैप रूट सिस्टम दिखाई देता है। देखो जरा, ये एक मेन एक्सिस है, एक मेन तना दिख रहा है और इसके द्वारा साइड से सारी जो जड़ें हैं वो अलग-अलग नोड से निकल रही हैं। यहाँ पर एक ही नोड से निकलती हुई दिख रही हैं, तो इसे टैप रूट कहते हैं, इसे विब्रस और इसको टैप रूट कहा जाता है। तो डाइकॉट्स में तो मैम अपने आप हमें दिख गया कि टैप रूट सिस्टम होता है, इसका मतलब हमारे सवाल का जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होगा कि ये गलत है, ये यहाँ पर गलत है। बोलो बात समझेगी नहीं? ये क्लास आपके आरपीएफ, एएलपी, ग्रुप डी, एनटीपीसी हर एक एग्जाम में मदद करने वाली है। बढ़िया तरीके से सिर्फ आंसर लगाओ, गलतियों को लिखो और आगे बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आपसे, इनमें से कौन सा ऐसा है जिसका प्रजनन सेक्सुअली भी होता है और एसेक्सुअली भी होता है? लैंगिक और अलैंगिक दोनों तरह से प्रजनन कौन कर सकता है? हाइड्रा, अमीबा, शैवाल है या फिर कोई कवक यहाँ पर होगी? देखिए कौन है कितने पानी में। सोमेंद्र, नीतीश, अरुण, न्यूटन, राज, समीर, भाई जल्दी जल्दी से बढ़िया करके आंसर लगा दो। और आज के सारे सवाल तुम्हारे हर एक एग्जाम में मदद करने वाले हैं, इस बात को ज़रूर से याद रखना। लगातार आपकी रोज़ सुबह 11 बजे क्लास चल ही रही है, जहां हम थ्योरी भी कर रहे हैं, क्वेश्चंस को भी कर रहे हैं। अभी आपने क्या करना है, अपने प्रीवियस ईयर्स को भी देखना है। जैसे देखो आंसर यहाँ पर हाइड्रा आ रहा है, मेरे पास जो आंसर आ रहा है वो आ रहा है हाइड्रा। और अगर मैं कहूँ कि हाइड्रा गलत है, आप अगर बात करेंगे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी शो करता है और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी शो करता है, उसमें भैया एल्गी शैवाल दिखाई देगी। हाइड्रा करता है बडिंग, हाइड्रा में एक छोटा सा बड बनता है प्लांट के अंदर, ये छोटा सा नॉच बनेगा और यही बाद में विकसित होकर के एक पूरा बड़ा प्लांट तैयार हो जाता है, कुछ इस प्रकार से। हाइड्रा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन सिर्फ अलैंगिक जनन के थ्रू प्रजनन की क्रिया करता है, लेकिन अमीबा के पास ये आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से मेल और फीमेल गैमीट भी पाए जाते हैं और ये आपका नॉर्मली अगर हम देखें तो अलैंगिक जनन करता हुआ भी दिखाई देता है, यानी कि अमीबा इसका आंसर, I mean जो एल्गी है वो इसका आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा। एल्गी आता किसके अंदर है? तो पादप जगत का एक मेंबर दिखाई देता है।
पादप जगत में आते हैं आपके थैलोफाइटा और इन्हीं को कहा जाता है शैवाल। यार तुम बहकते बहुत जल्दी हो, हैं? किसी ने कहा ए होगा तो मैम हम सब ए के साथ बह लिए हो गए, क्यों? चलो बी अमीबा है, केवल बडिंग करेगा। कवक की बात करें, ये भी यहाँ पर आपके स्पोर्ट्स बनाता हुआ नजर आएगा। बट अगर दोनों की बात करी जाए, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी है, और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कब होता है? जब मेल और फीमेल दोनों युग्मज बनकर तैयार होते हैं। ये आप देख सकते हो शैवाल में कहीं पर सेम साइज के बन रहे हैं, कहीं अलग साइज के बन रहे हैं, कहीं एक छोटा एक बड़ा, इस प्रकार से आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। क्लियर? मैम अगर हम सारे क्वेश्चन लर्न करके चले जाएं एग्जाम देने के लिए तो हम मेरा पेपर में अच्छे नंबर आ जाएंगे या नहीं, प्लीज टेल मी। देख रहे हो कितना खूबसूरत सवाल पूछा है यहाँ किसी ने कि मैम अगर मैं सारे सवाल लर्न करके चला जाऊं, तुम तो लर्न करके गए थे भाई सीधी सीधे सवालों को, और वहां उसने क्या कर दिया, वहां उसने एक वर्ड बदल दिया। तुम्हारे जितने लर्न करे हुए सवाल हैं वो सब क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे। पेपर अच्छा नहीं होगा, पेपर कुछ ज्यादा ही अच्छा हो जाएगा कि आकर के पिताजी तुम्हारी जो कुटाई करेंगे ना बढ़िया वाली, कि आओ तुम्हें याद कराएं बढ़िया तरीके से। भाई समझने के कॉन्सेप्ट है, समझना शुरू कर दो, लर्न करना छोड़ दो। वो बचपने वाली कहानी नहीं है कि चार सवाल दिए थे किताब में, उन्हें पढ़ा और रट करके चला गया मैम, छपा छपाया बिल्कुल बढ़िया वही सवाल आ गया। क्वेश्चन पूछा है केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में क्या उपस्थित होता है, तो यहाँ पर हमारा ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड पाई जाती है, सभी चीजें नहीं नजर आती हैं। ठीक है, तो याद रखिएगा केंद्रीय तंत्रिका तंत्र है, आप मस्तिष्क को देखेंगे तो ये मुख्य तौर पे हमारा ब्रेन है और इससे निकली हुई यहाँ एक पतली सी नस निकलती है आपके मेड्यूला वाले भाग से, जिसे हम कहते हैं स्पाइनल कॉर्ड यानी कि मेरु रज्जु। इन दोनों को मिलाकर कहा जाता है केंद्रीय तंत्रिका तंत्र। लेकिन अगर मैं इसमें से सारी नसें निकाल दूं, ये सब नसें आती हैं हमारे परिधीय तंत्रिका तंत्र में, बोले तो पीएनएस के अंदर। ठीक है, तो याद रखिएगा ये दो चीजें हमारी अलग-अलग नजर आएंगी। पहला है सीएनएस, तो इसमें ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड आपकी पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, toxicology is related to the study of, विष विज्ञान किसके अध्ययन से संबंधित है? कहते हैं ना बायोलॉजी बहुत टफ है मैम, कैसे याद करेंगे, बायोलॉजी शब्दों का खेल है, कहीं इंग्लिश सरल हो जाती है तो कहीं हिंदी सरल हो जाती है। अब देखो इस सवाल को देखो ध्यान से, क्वेश्चन कह रहा है विष विज्ञान, क्या तुम नहीं लगा पाओगे इसका आंसर? और फिर कहते हो मैम जीएस बहुत टफ I थी। कुछ सवाल तो भैया इतने हलवा होते हैं ना कि तुम देख करके आंसर लगा दोगे उनका। मैम एसएससी सीजीएल के लिए कौन सा बैच? एसएससी सीजीएल के लिए आपके आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन पर कंप्लीट कॉम्बो बैच चल रहा है, वहां से आप अपनी पूरी तरीके से हर एक सब्जेक्ट की तैयारी कर सकते हैं, आपका combo complete batch. D answer Hindi में बिल्कुल सही, विष है, जहर है, जहर का अध्ययन कहा जाएगा। इंग्लिश में टॉक्सिक कहते हैं ना, बहुत ज्यादा टॉक्सिक चीज है, टॉक्सिक मतलब विषैला है, जहरीला है, तो आंसर हो गया यहाँ पर पॉइजन। बैक्टीरिया के अध्ययन को बैक्टीरियोलॉजी कहा जाता है।
ऐसे ही जीवाणु के लिए जीवाणु अध्ययन हो गया, वायरस के लिए कहते हैं वायरोलॉजी। और अगर बीमारियों के अध्ययन का पूछेगा तो क्या लगाओगे? वायरस, इसका बीमारियों के लिए जब हम जाते हैं तो जांच कहाँ कराते हैं? किसी पैथोलॉजी लैब में। तो बताइएगा कि बीमारियों को पैथोलॉजी लैब में जांच कराते हैं, मतलब वहीं पर क्या होता है, इनका अध्ययन होता है। तो बीमारियों का अध्ययन क्या होगा? पैथोलॉजी कहा जाता है। क्या मेरी बात सबको क्लियर हो रही है भाई? बहुत ही बढ़िया। Answer is option number D, यानी कि poison. Next question, motile germ cell को क्या नाम दिया जाता है? ऐसा जर्म सेल जो मूव करता हुआ दिखाई देता है, जिसके अंदर गतिशीलता होती है। अरविंद चौधरी बहुत देर से कह रहे हैं मैम एएलपी का बैच मिल सकता है। अरविंद भाई, एएलपी का कोई बैच आपके एप्लीकेशन पे अभी नहीं है। आपके लिए पूरी क्लासेस यूट्यूब पर फ्री कराई जा रही हैं। रोज आपकी सुबह आठ बजे करंट अफेयर्स से लेकर के नौ बजे जीके जीएस की क्लास होती है, फिर आपकी दस बजे केमिस्ट्री फिजिक्स की, ग्यारह बजे मेरी क्लास आपकी रहती है, सेम टाइम सुबह आपके ग्यारह बजे, और उसके बाद शाम पाँच बजे आपकी क्लास बाकी आपकी जीएस की रहती है। तो आप सभी अपने एएलपी के लिए इस टाइम टेबल को यूट्यूब पर फॉलो कर सकते हो। आपके सारे इवेंट्स जो हैं वो लगे हुए हैं इसी चैनल पे, यानी कि RANKERS GURUKUL यूट्यूब चैनल पे। तो पहले जो आपकी तैयारी पूरे यूट्यूब पे कराई जा रही है, आप हमारे साथ जुड़िए और पूरी तैयारी यहाँ पर कर सकते हैं। ठीक है, अगला सवाल गतिशील की बात कर रहे हैं तो मेल गैमीट आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। जो हमारे नर युग्मज होते हैं, जिन्हें हम स्पर्म का नाम देते हैं, शुक्राणु का, केवल यही मूवमेंट करते हैं, ओवम का मूवमेंट दिखाई नहीं देता। अगर गतिशीलता की बात करी जाएगी तो वो मेल गैमीट यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। मेल गैमीट कुछ इस प्रकार से, और फीमेल गैमीट जो होती है ये मूवमेंट नहीं करती, इसको कहा जाता है इमोटाइल सेल, यानी कि इसमें गतिशीलता के गुण दिखाई नहीं देते हैं। अगला सवाल, Egg is carried from the ovary to the womb through, अंडे को अंडाशय से गर्भ में किसके द्वारा लेकर जाया जाता है? वास डेफरेंस, ओविडक्ट, गर्भाशय ग्रीवा या गर्भाशय? करिए आंसर। एएलपी का फॉर्म स्टार्ट हो चुका है, कल कुछ प्रॉब्लम भी रही थी लेकिन फिलहाल आपका फॉर्म फिलिंग जो है वो शुरू हो गई है और 19 फरवरी इसकी लास्ट डेट है। लास्ट डेट का इंतजार मत करो कि कब तक होगी, ठीक है, कब तक होगी। अभी आपका फॉर्म फिलिंग शुरू हो गया है, अगर भरना चाहते हो तो अभी से भर दो। पदों की संख्या आप लगातार अपने हैशटैग को भेजते रहें और बाकी देखी जाएगी। भाई देखो, सरकार की जो मांग है यहाँ पर ये सुननी ज़रूरी है, तो फिलहाल अपने फॉर्म फिलिंग को ज़रूर करें। जो भी एस्पिरेंट्स हैं, जो भी चाहते हैं तैयारी यहाँ पर पूरी तरह से करना। फिलहाल कह रहे हैं एग को लेकर जाया जाता है किसके रास्ते, तो ऑप्शन नंबर बी ओविडक्ट के रास्ते। कहाँ बहके थे, सी उत्तर लगा रहे हो। देखो फेलोपियन ट्यूब कहा जाता है इसको।
अब नाम थोड़ा सा बदल दे, वही है ना मैम, हम तो रट के बैठे थे, नाम उसने हल्का सा बदला, तुम बहक गए और तुमने आंसर को गलत कर दिया। फेलोपियन ट्यूब को ही कहते हैं डिंब वाहिनी, यही क्या करती है, इस डिंब को लेकर के जाती है। तो उसने वही सवाल तुमसे पूछा है, कुछ और नया नहीं पूछा। नाम बदल दिया, ओवम को कैरी करने वाली डक्ट ओवी डक्ट यानी कि डिंब वाहिनी। सिंपल शब्दों में कहा जाए तो आंसर हमारा बी यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला सवाल, कौन सा प्लांट टिश्यू कैपेबल है सेल डिवीजन के, कौन से पादप ऊतक में कोशिका विभाजन सक्षम है? करो आंसर, जल्दी जल्दी से बताओ। पीडीएफ जो है वो आप लोगों के RANKERS GURUKUL टेलीग्राम चैनल पर डेली क्लास के बाद पहुंच जाती है, ठीक है। अभी भी इस क्लास के तुरंत बाद आपके RANKERS GURUKUL टेलीग्राम पर आपको जो पीडीएफ है वो यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है भाई। आंसर लगाना शुरू कर दो एक बार फटाफट से। कैसे इतना परेशान रहते हो भाई तुम, कैसे? चलो, कह रहे हैं मैम मेरिस्टेम आंसर होगा। देखो सेल डिवीजन की बात करी जाए तो पहला ही हमारा एक ऐसा ऊतक होता है जिसके अंदर दिखाई देता है आपका मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, विभाज्योतिकी ऊतक। इसके अंदर विभाजन होता है बहुत बढ़िया तरीके से। किसी भी प्लांट के अंदर जो ऊपर वाला भाग होता है जिसे हम कहते हैं एपेक्स, मतलब ऊपर हम हेडिंग को यहाँ पर या किसी टॉप नॉच को वर्ड दे देते हैं एपेक्स, और इसी से नाम आया एपिकल, यानी कि सबसे ऊपर वाले भाग में जो मेरिस्टेमेटिक ऊतक है उसका नाम है एपिकल मेरिस्टेम। फिर कुछ हिस्सा बीच में पाया जाता है तो बीच से इंटर याद रखना, इंटर कैलरी मेरिस्टेम, और लास्ट में जो इसके साइड्स को, मतलब एक तरीके से प्लांट के नीचे गर्त को बढ़ाने में मदद करता है, उसको लेटरल मेरिस्टेम कहा जाता है। तो ये क्या कर पाते हैं, सेल डिवीजन, यानी कि इनके अंदर आपको कोशिका विभाजन की क्षमता दिखाई देती है। जब भी पौधा इन तीनों रास्तों से होकर के, आप कहेंगे एक प्लांट में डिवीजन हो गया, और डिवीजन होने के बाद जब वो पूरी तरह से परिपक्व हो जाता है, फिर उसके अंदर डेवलप होते हैं ये जाइलम और हम जैसे कहते हैं फ्लोएम, ताकि उनके अंदर खाना और पानी, भोजन और पानी दोनों की व्यवस्था जो है वो यहाँ पर सक्रिय हो जाए, आपके संवहनी ऊतक यहाँ पर बन जाए। तो पहला आंसर हमारा मेरिस्टेम का यहाँ पर क्या है, सही हो जाएगा। जिन्होंने भी दिया है बहुत बढ़िया, और जो गलती करे हैं ना, जो भावनाओं में बहे हैं। अगला लगाओ, कौन सा वर्गीकरण परमाणु संख्या पर आधारित देखा जाता है? Which of the following classification is based on atomic number? Mass नहीं बोला है। प्लांट स्टार्च कहाँ इकट्ठा करता है? प्लांट अपनी पत्तियों के अंदर भोजन बनाता है और उसको स्टोर करता है स्टार्च के रूप में। तो भाई पत्तियां हैं जहां पर वो अपने भोजन को बनाकर स्टार्च के रूप में इकट्ठा करके रखता है, ठीक है दिनेश। चलो अगला सवाल कि भैया एटॉमिक नंबर तो हमारी आधुनिक आवर्त सारणी है, यही बनी थी आपके अब भी देख रहे हो डी आंसर लगा रहे हैं, भगवान तुम्हारा क्या होगा भैया। जो आपके मॉडर्न पीरियोडिक टेबल है, जिसे आप आधुनिक आवर्त सारणी कहते हो, ये बनी थी एटॉमिक नंबर के बेसिस पर। इसका स्टेटमेंट दिया गया था जो आपकी modern atomic, modern periodic table है, और इसके अलावा जो आपके परमाणु द्रव्यमान पे आधारित थी वो थी मेंडलीव साहब की। बेचारों ने काम बहुत किया था, लेकिन सारा का सारा क्रेडिट जो था वो हेनरी मोजले को मिल गया था। इन्होंने ही यहाँ पर क्या करा था, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल के फाइनल कुछ चेंजेस को किया था। तो हेनरी मोजले ने बनाई थी आपकी आधुनिक आवर्त सारणी, जिसके अंदर एटॉमिक नंबर के आधार पे आप जो अभी तक पढ़ते आ रहे हो फाइनल वाली, वो यही कही जाती है। तो डी मत लगाया करो, ठीक है। चलो अगला बताओ। This is used in the preparation of tincture iodine, cough syrup and आपसे पूछा है बहुत सारे टॉनिक्स के अंदर कौन सा इस्तेमाल किया जाता है, इथेनॉइक एसिड, इथेनॉल, मीथेनॉल या एसिटिक एसिड। करें आंसर एक बार फटाफट से। आप सबने कफ सिरप पिए होंगे। एक होता है कफ सिरप, जब भी हम कोई कफ सिरप पीते हैं, गले में खराश है, कोई भी समस्या है, हमने कफ सिरप पिया और अचानक से उसके बाद हमें नींद बहुत ज़्यादा आती है। ऐसा क्यों होता है भाई? आप कफ सिरप पी रहे हैं तो उसके अंदर भी कोई ना कोई केमिकल उपस्थित है और उसी केमिकल के बारे में आपसे पूछ रहा है कि कौन सा पाया जाता है, तो भाई याद रखिएगा इथेनॉल जो है वो यहाँ पर उपस्थित होता है। इथेनॉल की मात्रा बहुत ही कम आपके कफ सिरप के अंदर डाली जाती है और इसी के साथ आपका केमिकल अगर पूछेगा तो ये आपके टिंचर आयोडीन में भी, आपके कफ सिरप के अंदर भी और अन्य टॉनिक्स के अंदर भी उपस्थित यहाँ पर देखा जाता है। याद रखना 99.9% अगर इथेनॉल लेकर के चल रहे हो तो ये सबसे ज़्यादा हानिकारक होता है, मतलब इतना तो मैम कहीं इस्तेमाल किया ही नहीं जाता, ठीक है। तो ये आपका प्योर फॉर्म जो होती है, इसका अगर एक बूंद भी चख ली तो बेटा बॉडी पैरालाइज हो जाती है, इतना हार्मफुल ये यहाँ पर देखा जाता है, इसी को कहते हैं इथेनॉल। अगला सवाल, which group of animal are exclusively free living and marine animal? Exclusively मतलब ये पूर्णतः कहाँ रहते हैं? समुद्री में, समुद्र जल में। और इसी के साथ क्या है, ये फ्री लिविंग है, किसी दूसरे पर निर्भर दिखाई नहीं देते हैं। मोलस्का, निमेटोडा, आर्थ्रोपोडा या इकाइनोडर्मेटा? करो आंसर फटाफट से, आंसर करना शुरू कर दो। चलो हर्ष गुप्ता बिल्कुल ले सकते हैं। चीजें क्लियर हो रही हैं, सवाल समझ में आ रहे हैं, सवाल लगाने में मजा आ रहा है, आ रहा है तो भाई नोट जरूर करते रहना जहां जहां गलती करो, और अपने हर दोस्त यार भाई बंधु तक क्लास को पहुंचा देना। क्लास आपकी लंबी चलने वाली है और हम सारे प्रीवियस ईयर को जितने भी क्वेश्चंस आए थे उन सभी को आज यहाँ पर कवर करेंगे। इसके बाद कल जो आपकी क्लास होगी सुबह ग्यारह बजे, उसमें हम पढ़ेंगे हार्मोन्स के बारे में। लगातार आपकी बहुत बढ़िया क्लासेस चल रही हैं। कल सुबह जो क्लास होगी उसमें हार्मोन के बारे में पढ़ने वाले हैं। डी और सी आंसर लगा रहे हो। देखो मैंने तुमसे एक चीज बोली है, शब्दों को समझो। ये कह रहा है कि जो बिल्कुल पूर्ण रूप से क्या है, मैराइन एनिमल्स हैं, जो हमारे इकाइनोडर्मेटा होते हैं।
ये होते हैं पूर्ण रूप से समुद्र के अंदर देखने वाले। इसमें आती है स्टारफिश, जिसे आप कहते हो तारा मछली। ये मछली आप सभी ने कहीं ना कहीं देखी सुनी जरूर होगी। ये जो तारा मछली देख रहे हो ना, ये बॉडी के ऊपर इसके क्या पाई जाती है, नुक पाई जाती है, इसीलिए हम इसको कहते हैं स्पाइनी स्किन। क्यों कहते हैं? इकाइनो वर्ड का मतलब होता है नुकीली, इस शब्द का मतलब ही होता है नुकीली, यानी कि कुछ ना कुछ स्पाइनी चीजें यहाँ पर उपस्थित हैं। डर्मा मतलब क्या होता है? त्वचा। तो हम ये मान सकते हैं ना कि इसकी त्वचा कैसी है, नुकीली है। देखो जरा, जितने भी जीव होंगे, चाहे हम स्टारफिश की बात करें, समुद्री खीरा की बात करें, सी कुकुम्बर है, सी लिली है, इन सब के अंदर ना बॉडी पर कांटे से निकले हुए दिखाई देते हैं, इसीलिए हम इसको इकाइनोडर्मेटा के अंदर रखते हैं। और इकाइनोडर्मेटा जो आप देख रहे हो, ये क्या है हमारा, पूर्ण रूप से फ्री लिविंग भी है और पानी समुद्र वाले में अंदर ये उपस्थित दिखाई देता है। ठीक है, कोई बात नहीं नवीन सर का प्यारा, आप अपने क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करते रहिए लगातार। अगर आपने कर लिया तो कोई दिक्कत नहीं है। आप क्वेश्चंस को यहाँ पर क्या करते रहो भाई, प्रैक्टिस लगातार करते रहो, क्योंकि प्रैक्टिस ही एक ऐसी चाबी है जो तुम्हें सफलता की ओर पहुंचाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएं एक बार फटाफट से। कोई बफरिंग नहीं हो रहा, ठीक है, कोई बफरिंग नहीं हो रहा बेटा। बायो स्पेशल नहीं है आपका, पूरा साइंस स्पेशल बैच है जिसमें आपकी पूरी की पूरी जो साइंस है वो यहाँ पर कराई जा रही है, पूरी की पूरी साइंस यहाँ पर कराई जा रही है। कह रहे हैं essential organs in a flower for reproduction, प्रजनन करने के लिए आवश्यक अंग किसी भी फूल में कौन से होने चाहिए, वो दो अंग कौन से होते हैं? आंसर कर रहे हैं option number B stamen and pistil, बिल्कुल सही हो जाएगा। एक नर अंग होता है, एक मादा अंग होती है। किसी भी फूल में अगर देखोगे तो ये बीचों बीच वाला जो ऑर्गन दिख रहा है, बिल्कुल ये वाला, इसको हम कहते हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, यानी कि नर प्रजनन अंग, जिसका नाम हम देते हैं पिस्टल। ये तीन भागों से मिलकर बना है, एक स्टिग्मा, दूसरा स्टाइल, ये जो नली निकल रही है, और लास्ट वाला भाग को हम ओवरी कहते हैं। यही ओवरी आगे जाकर के फल को बनाने में मदद करती है। तो ये भाग फीमेल वाला है और ये साइड, ये जो आप साइड में देख रहे हो कुछ इस प्रकार से, इसे हम नाम देते हैं मेल गैमेट। ये है स्टेमन, ठीक है, काफी सारे स्टेमन आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो स्टेमन और हमारा जो पिस्टल है ये दोनों यहाँ पर काम कर जाएंगे। याद रखना कि ये स्टेमन वाला भाग जिसे आप देख रहे हैं ये कहलाता है मेल गैमीट, मतलब मेल का ऑर्गन, और पिस्टल वाली होती है फीमेल ऑर्गन। फीमेल के लिए एक ये सिंबल भी इस्तेमाल किया जाता है और मेल के लिए सिंबल हम ये वाला इस्तेमाल करते हैं, इन पर भी ध्यान रखिएगा। अगला सवाल है कि which permanent tissue makes a plant hard and stiff, plant को कठोर बनाने में कौन सा ऊतक मदद करेगा? कर दो आंसर, चलो चलो फटाफट से बताओ भाई, क्वेश्चंस लगा रहे हो बढ़िया तरीके से, लगाते रहो जल्दी जल्दी से आंसर। वही कुछ हैं जो इतने ज्यादा परेशान हैं कि क्या ही बताएं इन्हें।
तुमको जरा सुकून दे दिया जाए, हैं। चलो, तो आंसर यहाँ पर आने शुरू हो गए हैं। ऑप्शन नंबर बी लगा रहे हैं, जिसे कहा जा रहा है हार्ड और स्टिफ। देखो भाई याद रखना, प्लांट पौधे के अंदर तीन प्रकार के ऊतक होते हैं। एक होता है पैरेन्काइमा, दूसरा होता है आपका कॉलेनकाइमा और तीसरा कहलाता है स्क्लेरेन्काइमा। इन तीनों के अंदर फर्क क्या दिखाई देता है मैम? ये पैरेन्काइमा जो होता है ना, इसमें स्पेस बहुत बढ़िया तरीके से होता है, इसको हम एरेनकाइमा के नाम से भी जानते हैं। मतलब इसमें काफी हद तक आपको ऊतक के बीच में कोशिकाओं में स्पेस जो है वो नजर आ जाता है, ठीक है। लेकिन धीरे धीरे करके ये सारा स्पेस कम होना शुरू हो जाता है। कॉलेनकाइमा का काम होता है यहाँ पर स्पेस थोड़ा सा कम होगा और ये फ्लेक्सिबिलिटी प्रदान करता है किसी भी पौधे को। इसी के साथ अगर हम स्क्लेरेन्काइमा नाम के ऊतक की बात करें तो पहली चीज तो ये मृत है, बाकी के दोनों जीवित हैं और ये कठोर बना देता है, स्टिफ बना देता है, हार्ड बना देता है। तो स्क्लेरेन्काइमा जो ऊतक होता है ना, यही है जो उसको कठोर बनाने में मदद कर रहा है। ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही है। आप देख सकते हो इसकी सराउंडिंग में सारी की सारी दीवार कैसी दिख रही है, हमें कठोर दिखाई दे, दे रही है और इसमें स्पेस नहीं है, बिल्कुल भी जगह नहीं होती इसकी कोशिकाओं के बीच में। ये मृत कोशिका एक त-, म-, मृत ऊतक एक तरीके से यहाँ पर आपका कहा जाता है। क्लियर? तो इसी को हम नाम देते हैं आपका स्क्लेरेन्काइमेटस टिश्यू। नेक्स्ट है ग्रोथ हार्मोन का फंक्शन क्या होगा? बॉडी के अंदर बात करूं या प्लांट के अंदर, दोनों में ही अगर वृद्धि हार्मोन देखा जाए तो इनका कार्य कैसा होता है, ये आपसे पूछा गया है। मैम ये वाला क्वेश्चन, हाँ भाई देखो आपका जो सिलेबस है ना, एएलपी की बात करें तो दसवीं लेवल तक की विज्ञान साइंस जो है वो पूछिए, फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, बायोलॉजी हो, तो तीनों ही चीज़ें हमें इसी प्रकार से करनी है। जो स्टैंडर्ड हमारा पूछा गया है उसी आधार पे। ये नहीं है मैम हम जाके पीएचडी कर लें, लेवल चेक करते हुए फिर सवालों को, तैयारी को यहाँ पर करना है। क्लियर है? चलो, कह रहा है आपसे ग्रोथ हार्मोन का फंक्शन क्या होगा। अभी ग्रोथ हार्मोन का काम जो होता है ना, अगर हम प्लांट्स के अंदर बात करें तो पांच मुख्य हार्मोन होते हैं। उन पांच हार्मोन के अंदर, ठीक है, उन पांच हार्मोन के अंदर एक होता है आपका ऑक्सिन, दूसरा होता है साइटोकाइनिन, तीसरा पाया जाता है जिब्रेलिन, पांचवा होता है, मतलब चौथा होता है आपका इथाइलिन और पांचवा कहलाता है एब्सिसिक एसिड, जिसको एबीए के नाम से जाना जाता है। ये जो पहले तीन देख रहे हो ना, ये मुख्य तौर पे ग्रोथ को बढ़ावा देते हैं, वृद्धि कराते हैं पौधे की, लेकिन ये दोनों ग्रोथ को रोकने का काम करते हैं, वृद्धि को रोकने का काम करते हैं, तो इन्हें इनहिबिटर के तौर पे भी जाना जाता है। तो कह रहा है ग्रोथ हार्मोन का फंक्शन क्या हमेशा ग्रोथ प्रमोट करने का ही होगा? नहीं भैया, कभी प्रमोट भी करेगा तो कभी उसकी ग्रोथ को रोकने का भी काम करेगा। यानी कि ये समटाइम कैसे काम करता है ग्रोथ प्रमोटर की तरह, और कभी-कभी ग्रोथ को रोकने का, विकास को अवरोधक के तौर पे भी यहाँ पर कार्य करता हुआ नजर आता है। ये कह रहे हैं हमेशा ही मैम प्रमोट करेंगे, ऐसा नहीं हो सकता। आप अगर देखोगे ना तो आपके प्लांट के अंदर, पादप के अंदर जल्दी जल्दी से कभी कभी ना पत्तियां झड़ने लग जाती हैं, ऐसा लगता है पेड़ का, पौधे का बुढ़ापा आ लिया है, पत्तियां झड़ने लग जाएंगी, तब आप ये कहेंगे ना तो फल आ रहा ना फूल आ रहा, उसकी पत्तियां भी झड़ रही हैं, तो वहां पर आपका ये जो एब्सिसिक एसिड होता है ना, इसकी मात्रा बढ़ जाती है। तो इसका काम क्या होता है कि जल्दी से कली नहीं खिल रही, फूल नहीं आ रहा, तो ग्रोथ को रोक देता है, बढ़ावा नहीं देता, रोक देता है। तो याद रखना दोनों प्रकार से जो काम है वो हमारे देखे जाते हैं। ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल देखो, dwarfness can be controlled by treating plants with. कोई पौधा ना बहुत बोना रह गया है और वो बढ़ नहीं पा रहा, उसकी लंबाई नहीं बढ़ पा रही, बोनापन आ गया है, तो पौधों के अंदर हमें किसको ऐड करना चाहिए, कौन सा हार्मोन डालना चाहिए ताकि यहाँ पर ताकि यहाँ पर वो क्या हो जाए, उसकी हाइट बढ़ जाए। जल्दी से बताओ, फटाफट से आंसर करो। एसएससी सीजीएल का कॉम्बो बैच न्यू स्टूडेंट है। देखिए आपके RANKERS GURUKUL यूट्यूब चैनल पर सारी क्लासेस चल रही हैं, इसी के साथ आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन है। आप सभी को क्या कर रहे हैं, अपने आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। अगर नहीं करे हो तो ये काम कर लेना फटाफट से, ताकि आपके जो सारे के सारे बैचेस हैं सीजीएल के लिए हो या हर एक सरकारी एग्जाम के लिए हो, यहाँ पर ये जो कॉम्बो स्पेशल का बैच है इसमें आपकी पूरी तैयारी कराई जा रही है। ये बैच कहाँ मिलेगा, तो मैम आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन पे मिलेगा। ये ऐप है आपकी, इसको डाउनलोड कर लेंगे गूगल प्ले स्टोर से। पूरी तैयारी maths, reasoning, English, GK, GS, computer सारा कुछ आपको इसके अंदर कवर कराया जा रहा है। तो जो न्यू स्टूडेंट्स हैं जो पूछ रहे हैं वो यहाँ पर आप अपने इस बैच के थ्रू तैयारी कर सकते हो। अगर आप स्पेशली चाहते हो साइंस का तो साइंस स्पेशल बैच भी चल रहा है जिसमें पूरी साइंस की तैयारी जो है वो आपकी कराई जा रही है। तो आप अपने आरजी विक्रमजीत ऐप को डाउनलोड करें, वहां पर आपके साइंस का स्पेशल बैच भी अलग से चल रहा है और जीएस स्पेशल भी है कि मैम जीएस का दर्द नहीं संभल रहा, ठीक है। तो हर एक चीज़ तुम्हारे एप्लीकेशन पर है, चल रही है। ये हेल्पलाइन नंबर है, कोई भी परेशानी कोई भी समस्या लगती है जल्दी से कॉल कर लेना, पूछ लेना, आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दिए जाएंगे, ठीक है। चलो, तो सवाल था हमारा यहाँ पर कि आपका पौधा अगर बोना रह गया है तो किससे ट्रीट कराओगे जिससे पौधा क्या हो जाए, ठीक हो जाए भैया, बढ़ जाए हाइट में, ठीक है। और उसका आंसर आप लोगों ने यहाँ पर लगाया है जिब्रेलिक एसिड। कहते हैं ना बेल बन जाती है, तना जो है वो पूरा लंबा होता चला जाता है। जितने भी अंगूर की बेल हो या किसी की भी आपको बेल दिख रही है, पेड़ की लंबाई बढ़ रही है, गन्ने के अंदर बात करें, लंबाई बढ़ाने के लिए एक ही हार्मोन काम करेगा जिसका नाम है जिब्रेलिन। ये देख पा रहे हैं कैसे एक पौधा धीरे धीरे करके हाइट में बढ़ता चला जाता है। तो हाइट का नाम, ड्वार्फनेस का नाम जब भी आता है आप बताएंगे जिब्रेलिक एसिड का नाम, ठीक है। ये काम करेगा लंबाई को बढ़ाने में। क्लियर है? अगला सवाल देखो, next question, which of the following is the study of fossil, यानी कि जो जीवाश्म होते हैं इनके अध्ययन को क्या कहा जाता है? जीवाश्म के अध्ययन को क्या कहा जाता है, जल्दी से बताएं।
तुम चाहते हो कि मैम नहीं, हमारे लिए तो सिर्फ सरल सवाल आए। सरल सवाल भी कैसे कि हमारे से बस इतना पूछ लिया जाए विटामिन क्या है, विटामिन की कमी से क्या रोग होते हैं, वो तो आएगा ही आएगा, लेकिन जब ये आएगा ना तो तुम्हारे सवालों के नंबर जो हैं वो कम हो जाएंगे। तो इसीलिए पढ़ते रहो, चाहे सवाल सिंपल आए चाहे टफ आए, करने अपने को सब है। भर्ती बढ़ेगी, याद रखना, संख्या बढ़ेगी, लेकिन उस सब में आप सभी का सपोर्ट चाहिएगा। आप सब ये जो प्रॉपरली ट्वीट कर रहे हो, जो हैशटैग आपको बताया, इस पर लगातार काम करो, निश्चित तौर पर सुनवाई होगी आपकी। लेकिन ऐसा नहीं कि हम पहले ही निराश हो जाएं। तो वैकेंसी पंकज कुमार मीना जी बिल्कुल बढ़ सकती है। फॉसिल्स के अध्ययन की बात कर रहा है, पेलियोन्टोलॉजी इसको कहा जाता है। ये जो वर्ड लिख रहा है ना हिंदी में जीवाश्म की, बहुत सरल है, इंग्लिश में लिखा है पेलियोन्टोलॉजी। तो ये पेलियोज वर्ड जो होता है ये आता है ओल्ड के लिए, पुराने के लिए। पुराना क्या है, जीवाश्म क्या है, तो यहां से अध्ययन बन गया हमारा पेलियोन्टोलॉजी। क्लियर? अगला सवाल देखो, इनमें से कौन सा जानवर ट्रिप्लोब्लास्टिक नहीं है? Which is not triploblastic. कभी कभी क्या होता है ना, हम सवाल पढ़ते हैं और उस सवाल में नॉट वर्ड का ध्यान नहीं रखते, नॉट भी लिखा था, इसको जरूर ध्यान रखना और फिर आंसर लगाना कि कौन सा इनमें से ट्रिप्लोब्लास्टिक नहीं है। लगाओ जल्दी से। एनिमल किंगडम मैंने तुम्हें बताया था, एनिमल किंगडम की एक बहुत प्यारी सी ट्रिक। ट्रिक क्या थी देखो, फिर से एक बार बता देती हूँ, जिसमें हम पीसी को चाय पीने बुला रहे थे। चाय पीने क्यों बुला रहे थे कि भैया ये पूरा नाम जो है ना संघ का वो लिखा जाएगा कि पीसी चाय पीने आ। आ भैया कितना आ, मतलब बहुत लंबी सी तुम गुहार लगाते हो उसको कि पीसी चाय पीने आ, तीन बार आ बुलाते हो। कितनी बार? तीन बार। और तीन बार जब तुमने आ बुलाई है तो तुम कहते हो अरे भैया मैं तो आ गया। तो ये है हमारे सभी वो संघ जो अकशेरुकीय में आते हैं कि पोरीफेरा, सीलेंट्रेटा, टीनोफोरा, प्लेटीहेल्मिन्थ्स, चपटेकृमि, फिर एस्केहेल्मिन्थ्स, एनेलिडा, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का और इकाइनोडर्मेटा। ये सारी चीजें लिखवाई थी, आप सभी को याद भी कराई थी कि पीसी चाय पीने आ जा। अब जब वो ट्रिप्लोब्लास्टिक की बात कर रहे हैं, नहीं है, इसका मतलब क्या होगा? डिप्लोब्लास्टिक होगा। और डिप्लोब्लास्टिक कौन है? जो शुरुआत में सीलेंट्रेट्स में जेलीफिश आपकी आ रही है। ठीक है, बलराम सिंह, डिटेल में रोज सुबह ग्यारह बजे मैं आपको करा रही हूँ साइंस। आप डेली सुबह ग्यारह बजे मेरे साथ जुड़ करके साइंस को पूरा डिटेल में कवर कर लेना। आ, कल भी आपकी क्लास होगी, ठीक है। कल हम जो डिटेल वाली क्लास करने वाले हैं मेरे भाई, वो हार्मोन्स की होने वाली है। तो ये मत सोचना कि मैम डिटेल में नहीं पढ़ा रहे हैं। ये देखो इवेंट तुम्हारा लग चुका है, रेलवे में पूरी तैयारी, हार्मोन्स का कल टॉपिक हम पढ़ेंगे सुबह ग्यारह बजे। तो पूरा सब कुछ, चाहे वो सवाल हो चाहे वो आपके डिटेल में आपकी थ्योरी हो, एक एक चीज तुम्हें कराई जा रही है इसी यूट्यूब चैनल पे। अब वो क्लास तुम्हारी मिस ना हो जाए इसीलिए ना चैनल को नीचे से जाके सब्सक्राइब कर लेना, आपके पास हर एक नोटिफिकेशन क्लास की आ जाए। इस काम को करेंगे, अगला सवाल बताएंगे। कह रहा है name the vitamin whose deficiency causes excessive bleeding. अत्यधिक खून निकलता है, कौन से विटामिन की कमी से होता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। जल्दी से बताओ।
विटामिन के आंसर आ रहा है। कहते हैं ना बच्चों के नाक से खून बहना शुरू हो जाता है या किसी बड़े व्यक्ति के भी हो रहा है, जब भी अत्यधिक खून बहे उसे विटामिन के की कमी से देखा जाता है। के को क्लॉट से याद रखना कि यहाँ पर क्या बन रहा है, क्लॉट बन रहा है। के से क्लॉट, के की कमी आपकी बॉडी में अगर होगी तो ये क्लॉट नहीं बनेगा। तो के से क्लॉट, क्लॉट का मतलब होता है थक्का, और ये एक विटामिन के का नाम होता है आपके फाइलोक्विनोन। याद कर रहे थे तुम लोग कि विटामिन वाला सवाल नहीं आया। विटामिन की कमी से नाक से खून बहना, कहीं से भी बॉडी में एक्सेसिव ब्लीडिंग होनी आपकी शुरू हो जाती है। कहाँ मिलेगा? सभी हरी पत्तेदार सब्जियों के अंदर, कहीं और नहीं ढूंढना, ग्रीन कलर की सब्जी होनी चाहिए, सलाद हो आपका फल हो, वहां पर ही आपको मिल जाएगा। ठीक है, बाकी vitamin C, ascorbic acid, vitamin B complex के रूप में रहता है और विटामिन ए आपका आंखों के लिए रेटिनॉल के रूप में अच्छा माना जाता है। अगला सवाल, एक प्रकार का यौन प्रजनन की पहचान करो जिसमें पौधे के हिस्से जैसे जड़ की प्रणाली और पत्तियों के माध्यम से प्रजनन शामिल होता है। बडिंग, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, फ्रेगमेंटेशन या फिर फिजन, या फिर फिजन। एक बात बताओ, सबको आवाज प्रॉपर आ रही है? किसी को आवाज में कोई समस्या? सबको समझ में प्रॉपर आ रहा है कि नहीं? और आ रहा है तो भाई कंजूसी का है, मतलब अपने दोस्त यारों से भी कहना कि क्लास शुरू हो चुकी है, आपके रात के साढ़े आठ बज चुके हैं, आपकी जो क्लास है वो चल रही है, तो सभी अपनी इस पूरी तरह से साइंस की तैयारी को यहाँ पर जुड़कर ज़रूर करें। और चीज़ें क्लियर हैं तो सेशन को लाइक कर दें बिल्कुल बढ़िया तरीके से, मतलब दिल से ईमानदारी के साथ। आंसर आ रहा है क्या कि मैम हमारे को ना इसने बोला है किसी पार्ट से, किसी छोटे से टुकड़े से, किसी पौधे के। अब जब हम ऐसा कुछ कराते हैं तो उसी को कहते हैं वेजिटेटिव प्रपोगेशन। सी नहीं होता, फ्रेगमेंटेशन नहीं होता। फ्रेगमेंटेशन मतलब हमने क्या कर दिया, फ्रेगमेंट्स में इसको बांट दिया, खंडन इसका कर दिया। देखो जरा यहाँ पर मेरे पास कोई एक पौधा था या मुझे कुछ भी चीज़ अगर ग्रो करनी है तो मैंने क्या किया, इसका एक छोटा सा टुकड़ा यहाँ पर काट दिया ब्लेड से, और काट करके मैंने इसको एक नए पौधे में लगा दिया, एक नए आपके उस ग्रो करने के लिए गमले में लगा दिया। यहाँ से जब इसकी ग्रोथ स्टार्ट होगी तो as a new plant start होगी, एक नया पौधा बनना शुरू हो जाएगा। इसी प्रक्रिया को कहते हैं वेजिटेटिव प्रपोगेशन। ठीक है, चलो तो इसको आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल, a fungal cell wall is made of cellulose, chitin, hemicellulose या फिर लिग्निन। जल्दी जल्दी से आंसर करें, फटाफट से बताओ। ठीक है, रकम, रकम जी बिल्कुल कहा जाएगा, ठीक है, बिल्कुल कह दूंगी भाई, आपका मैसेज बिल्कुल सर तक मैं यहाँ पर पहुंचा दूंगी। अब बताओ मुझे, कवक की कोशिका भित्ति किसकी बनी हुई होती है? जल्दी से एक बार बता दो, कवक की कोशिका भित्ति किससे मिलकर के बनी हुई होती है? सेल्यूलोज, काइटिन, हेमीसेल्यूलोज या लिग्निन? तो जो आंसर जा रहे हैं सेल्यूलोज के साथ, उनका आंसर थोड़ा नहीं पूरा गलत हो जाएगा, थोड़ा नहीं होगा, पूरा गलत होगा, क्योंकि सेल्यूलोज की सेल वॉल प्लांट्स में होती है, यानी कि पादप में होती है, और कहाँ होती है? शैवाल में होती है।
प्लांट में और एल्गी में, इन दो में मिलेगी आपको सेल्यूलोज की। और काइटिन की बात करें तो कवक के अंदर उपस्थित दिखाई देगी। एक छोटा सा सवाल मुझे बताओ, तुमने इन दो के बारे में तो बता दिया, बैक्टीरिया की सेल वॉल किससे मिलकर के बनी होती है? जीवाणु की कोशिका भित्ति किससे मिलकर के बनी हुई होती है? अब तुम्हारे मन में आएगा मैम सेल्यूलोज होगा, काइटिन होगा, कुछ ना कुछ ऐसे ही आंसर लगा देता हूँ, लिग्निन लगा देता हूँ, कुछ और नहीं मिलता तो। याद रखना, अगर कभी गलती से तुमसे ये पूछ लिया तो नाम है पेप्टाइडोग्लाइकन, पेप्टाइडोग्लाइकन और म्यूरिन। एएलपी पूछता है, शरीर के बारे में भी सवाल पूछे हैं तो प्लांट्स के बारे में भी उतने ही सवाल पूछे हैं, मतलब बॉटनी जूलॉजी दोनों ही बढ़िया वाली पूछी जा रही है। ठीक है, तो याद रखिएगा जीवाणु की कोशिका भित्ति पेप्टाइडोग्लाइकन और म्यूरिन से मिलकर के बनी होती है, प्रोटीन की नहीं होती। मुझे पता था तुम आंसर गलत लगाओगे रितांजलि, बहुत ही बढ़िया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन अगला है, what is the name of the point of chromatid जहां पर वो अटैच होते हैं। मतलब वो ये कह रहा है जहां पर आपके क्रोमैटिड जो है वो किसी क्रोमोसोम में जुड़े हुए होते हैं, उस पॉइंट का नाम बता दो क्या होगा। हाँ भाई, उस पॉइंट का नाम यहाँ पर क्या होगा? नहीं, इस बार करा इन्होंने बहुत गलत है, मतलब टेक्नीशियन की वैकेंसी के बारे में तो दूर दूर तक कहीं कोई चर्चा ही नहीं है, सिर्फ एएलपी के लिए बात कर दी, असिस्टेंट लोको पायलट की तोहफे में तुम्हें एक ऐसे लड्डू थमा दिया कि लो भैया 5700 वैकेंसी दे देते हैं, बाकी कहाँ है टेक्नीशियन वाले, पीसीएम वाले बच्चों का क्या होगा यहाँ पर, कुछ भी नहीं सोचा गया उनके बारे में। सेंट्रोसोम आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी सेंट्रोसोम। देखो जरा इधर, ये कहलाता है आपका क्रोमोसोम, मतलब सिंपल भाषा में अगर हम देखें तो कुछ ऐसा दिखता है मैम, यहाँ बीच में, और ये ये जो ऊपर नीचे देख रहे हो इसकी आर्म्स हैं, इसके बीच वाला ये हिस्सा पूछा है आपसे कि क्रोमैटिड जहां पर जुड़े हुए होते हैं इसको हम यहाँ पर क्या नाम देते हैं, तो इसे कहते हैं सेंट्रोमियर। ठीक है, क्या नाम दिया जाता है? सेंट्रोमियर। आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा, तो सी नहीं है, बहको मत, सेंट्रोमियर इसको कहा जाता है। आप देख सकते हो ये जो बीच बीच में नजर आ रहा है ये सेंट्रोमियर है, ऊपर नीचे वाले क्रोमैटिड के खंड कहे जाते हैं। ये हो सकता है इसकी पोजीशन बीच में है, ये थोड़ा ऊपर भी चली जाए, ये आर्म गायब हो जाए ऊपर वाली, सिर्फ नीचे वाली आर्म रह जाए। तो कुछ ऐसे चार प्रकार के अलग अलग जो गुणसूत्र होते हैं वो आपके पाए जाते हैं। मानव में कुल मिलाकर के पूछेगा कितने जोड़ी गुणसूत्र के हैं, तो तेईस जोड़ी मानव में उपस्थित है। तेईस जोड़ी यानी कि कुल मिला के 46 संख्या क्रोमोसोम्स की पाई जाएगी। ठीक है भाई, अगला सवाल, female reproductive part of a flower is called as, फूल के मादा जनन अंग का नाम क्या होता है? क्या नाम देते हैं मादा जनन अंग को?
चलो जल्दी से आंसर करो। आप अपनी तैयारी पर ध्यान दीजिए, फिलहाल फोकस जो है वो हमारा बहुत सही होना चाहिए। कितना खामोशी से तैयारी करनी है कि तुम्हारी कामयाबी अपने आप से शोर मचा दे, तुम्हें कुछ कहने की ज़रूरत ही ना पड़े। वो जो खनकते हैं वो सिर्फ सिक्के होते हैं, तो इसीलिए सिर्फ और सिर्फ मेहनत पर ध्यान। दुनिया क्या कह रही है कहने दो। आंसर लगा रहे हैं ऑप्शन नंबर डी स्टेमन। मैं तुम्हें एक छोटी सी बात कहूंगी, एक फूल है और उस फूल के अंदर बीच में कुछ ऐसे हिस्सा नजर आ रहा है। इस हिस्से को हमने तीन भागों में बांटा, स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी। हिंदी में कहें तो वर्तिका, वर्तिकाग्र और आपका अंडाशय। ये तीन भाग हैं। इन्हीं तीनों को मिलाकर के अगर मैं बात करूंगी तो कहा जाता है पिस्टल। ये है मादा जनन अंग, ठीक है, पिस्टल या फिर कार्पल का नाम इसको दिया जाता है। तो कहीं तुम्हें ये दो नाम दिख जाए ना, पिस्टल दिखे, कार्पल दिखे, हिंदी में कहीं तुमसे पूछ ले स्त्री केसर, तो हिंदी में तो तुम बड़े प्यार से लगा दोगे कि अच्छा स्त्री आ गया, पहचान गया मैं, नाम क्या होगा। इंग्लिश में जब भी आता है तो आंसर क्या देना है, कार्पल देना है। ये जो स्टेमन कह रहे हैं ये होता है मेल जनन अंग। इसी के साइड में कुछ इस प्रकार से निकला हुआ ये दिखाई देता है। इसके भी दो भाग होंगे, एक एंथर होता है और दूसरा कहा जाता है फिलामेंट, ये पुंततु के नाम से जानते हैं। और इन दोनों भागों को मिला करके हम क्या कहते हैं, स्टेमन का नाम देते हैं पुंकेसर, ठीक है, हिंदी में इसको पुंकेसर कहा जाता है। जो आप देखते हो ना किसी फूल के अंदर छोटे छोटे से कण उपस्थित होते हैं, वो कण कहाँ होते हैं? वो कण इसी प्रकार से इस एंथर के अंदर जो बाइलोब्ड है यहाँ पर ये ऐसे छोटे छोटे से पाए जाते हैं। इन्हें हम कहते हैं परागकण, पॉलन ग्रेन का नाम। तो मेल गैमीट कौन सा है किसी फूल के अंदर, तो बता देना कि पॉलन ग्रेन कहा जाता है। ये पॉलन ग्रेन को हिंदी में कहते हैं परागकण, परागकण, और इन्हीं को कहते हैं नर युग्मज। यही नर युग्मज जाएगा, कहाँ जाएगा, इस रास्ते से, मतलब यहाँ से उड़ेगा, यहाँ जाएगा और नीचे जाकर के जो ओव्यूल होगा उसको फर्टिलाइज कर देता है, निषेचित कर देता है, और क्या हो जाता है, इसका निषेचन हो जाता है और वहीं से एक फल की जो बनने की शुरुआत है वो देखने को मिल जाएगी। ठीक है, चलो अगला सवाल बताओ, इनमें से कौन सी एक ऐच्छिक क्रिया नहीं है? कोहली भाई ठीक है भाई, चलो बदल देंगे उसको भी। बताइए अगला सवाल कह रहा है वॉलेंट्री एक्टिविटी नहीं है, तुम अपनी मर्जी से नहीं कर सकते उसको। सवाल में ऑप्शंस क्या है, टेकिंग एन ऑब्जेक्ट, किसी वस्तु को उठाना, लेना, दिल की धड़कन, मुट्ठी बंद करना या कुर्सी को हिलाना। इनमें से कौन सी हरकत ऐसी है जो आपके मर्जी से नहीं हो सकती, ऐच्छिक क्रिया नहीं कही जाती है? हाँ भाई।
साइंस पढ़ते रहो, तुम कभी भी इस चीज़ का इंतजार मत करो कि वैकेंसी आएगी तब पढ़ूंगा, वैकेंसी झटपट आ जाएगी। जैसे एएलपी आ गई, जैसे यूपी पुलिस कांस्टेबल आ गया, तुम सिर्फ देखते रह गए कि मैडम क्या करूं। तो बस अपनी तैयारी पूरी तरह से रखो कि जब भी वैकेंसी आए मैं तैयार हूँ, मॉक टेस्ट लगाऊंगा, दे दूंगा सारे तरह से पेपर को। बी ऑप्शन कह रहे हैं दिल की धड़कन की व्यायाम हमारी मर्जी से तो हो ही नहीं सकता, दिल धड़का है तो धड़कता रहेगा, जिस दिन रेस्ट में आया तो रेस्ट इन पीस ही हो जाना है। तो ये आपकी ऐच्छिक क्रिया नहीं है। लेकिन याद रखिएगा कि ये क्रिया, भाई ये सब तो आपकी मर्जी से हो रहा है, ये दिल धड़काने वाला काम जो है ये किसकी मर्जी से होता है? तो ब्रेन के अंदर बैठता है मेड्यूला, मेड्यूला का हिस्सा हमारे पश्चिम मस्तिष्क का एक भाग है, ठीक है, पश्चिम मस्तिष्क का, और यही इन सभी अनैच्छिक क्रियाओं को नियंत्रित करता है। कि कभी तुमसे पूछे कि भैया उल्टी आ रही है, वॉमिटिंग है, कौन संभालेगा इसको, तो वॉमिटिंग का केंद्र भी हमारा यही पश्चिम मस्तिष्क देखा जाएगा। उल्टी आ रही है, ठीक है, या आप कह रहे हो छींक आ रही है, पेट में एसिड बन रहा है, ये सारी चीज़ें आपके कंट्रोल में नहीं है। खाना पच रहा है, सांस ले रहे हो, तो ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when milk become sour this is produce. जब दूध खट्टा हो जाता है तो किस में बदल जाता है? करें answer. Medulla oblongata also controls blood blood pressure के लिए मेनली हाइपोथैलेमस या थायराइड ग्लैंड आती है जो कंट्रोल करती है, ठीक है। जो अपने बस में नहीं है वो अनैच्छिक क्रियाएं। अब कह रहा है दूध हो गया खट्टा, हो गया, क्या बन जाएगा? दही बन जाएगा। दूध से दही तो तुम बना रहे हो, लेकिन उसके पहले बीच में एक एसिड काम करेगा जिसे कहते हैं लैक्टोबैसिलस। एक बैक्टीरिया है जिसे लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया भी कहा जाता है, ये काम करता है। तो दूध भैया जब आपका क्या हो गया, खट्टा हो गया है, तो क्या बन रहा है वहां पर? लैक्टिक एसिड जो है इसका निर्माण हो रहा है। इसमें बैक्टीरिया अगर पूछा जाएगा, जीवाणु पूछा जाएगा, तो लैक्टोबैसिलस का नाम बताएंगे कि ये जीवाणु है जो कि यहाँ पर कार्य करता है। अगला सवाल, इनमें से कौन सा अंग ऐसा है जो ग्रंथि नहीं है? Which organ is not a gland? कौन सा अंग ग्रंथि नहीं कहा जाता? अधिवृक्क, यकृत, पिट्यूटरी या पित्ताशय की थैली, जिसे आप पित्त की थैली भी कहते हो। बताओ फटाफट से। मैम अनुकंपी तंत्रिका, अच्छा एक अनुकंपी होता है, एक परानुकंपी होता है। अनुकंपी वाला जितनी भी चीजें बिगाड़ता है ना उनको देखा जाता है, मतलब आपके ब्लड प्रेशर को बढ़ा देगा, टेंशन होगी तो गला सूखना शुरू हो जाएगा, आपका पसीना आएगा बॉडी के ऊपर, अचानक से सारी घबराहट वाली सिचुएशंस होने लग जाएंगी। अनुकंपी तंत्र का तंत्र, मान लो कि तुमने पेपर के लिए पढ़ाई नहीं करी और पिताजी आ गए सामने, फिर जो तुम्हारी कुटाई होगी बढ़िया वाली, तो बॉडी में जितनी भी रिएक्शंस होंगी ना, चाहे तुम्हें घबराहट हो, पसीना आए, गला सूख जाए, पेट में खाना ना पचे, वो सारी क्रियाएं अनुकंपी वाला काम करता है। आंसर कर रहे हैं बी लिवर।
वाह मेरे शेर वाह, एक बात बताओ, वो कह रहा है ग्रंथि नहीं है, तुम लिवर आंसर लगा रहे हो, लिवर तो सबसे बड़ी ग्रंथि है। लिवर तो एक एंडोक्राइन नहीं एक्सोक्राइन ग्लैंड में आती है। आप ये जो पित्त की थैली देख रहे हो ये कोई ग्रंथि नहीं है। ऑप्शन नंबर डी होगा, बी और डी दोनों लगाती है भैया। भावनाओं में यूं बहते हो तुम तुरंत यू टर्न ले लेते हो कि बहती गंगा में हाथ धो धो लिए बस मैंने, सबने बी लगाया था मैम, मैं भी बी के साथ हो चला। अरे गॉल ब्लैडर कोई भी ग्रंथि नहीं है, लिवर जो है वो सबसे बड़ी ग्रंथि है, लार्जेस्ट ग्लैंड कही जाती है। एड्रीनल अधिवृक्क आपकी कही जाती है कि एक अंतःस्रावी ग्रंथि है, ठीक है। और पिट्यूटरी भी हमारी एक अंतःस्रावी ग्रंथि है। दो प्रकार की होती हैं ग्रंथियां, एक होती है बहिस्त्रावी और दूसरी होती है अंतःस्रावी। बहिस्त्रावी का काम होता है जो आपके शरीर के अंदर कोई रस का स्त्राव करती है, ठीक है, ये बनाती है एक प्रकार का रस जिसे हम कहते हैं जूस। अब बताओ लिवर आपका बाइल जूस बनाती है कि नहीं? पित्तरस बनाती है, तो मैम ये एक बहिस्त्रावी ग्रंथि है और ये बनाती है हार्मोन को। तो जितने भी हार्मोन्स बन रहे हैं ये आपके अंतःस्रावी ग्रंथि के द्वारा बनते हैं, यानी कि एक एक्सोक्राइन और दूसरा एंडोक्राइन। ये बी वाले अलग ही भावनाओं में चल रहे हैं भैया, आज क्या खा के बैठे हो खाने में तुम? लगाओ अगला उत्तर। Anaemic condition is due to रक्तलापता की स्थिति किसके कारण होती है? प्लेटलेट्स की कमी हो गई, आरबीसी की कमी हो गई, हीमोग्लोबिन की कमी हो गई, डब्ल्यूबीसी है, ऑक्सीडेंट है, किसकी कमी हुई है? हाँ जी, किसकी कमी हुई है बॉडी में? नहीं नहीं पलक, क्लास जो डेली आपकी चलती है ना वो डेली सुबह ग्यारह बजे क्लास चलती है इसी चैनल पे, ठीक है। डेली मॉर्निंग में आपकी क्लास चलती है। आज ये स्पेशल मैराथन आप सबकी डिमांड पे रखी गई है। बच्चे परेशान थे कि मैम एएलपी के पीवाईक्यू करवाने हैं, सवाल करवाने, एक स्पेशल सेशन, तो बस आप सभी के लिए एक क्लास आज यहाँ पर रखी है। सुबह डेली ग्यारह बजे आपकी जो क्लास है वो साइंस की चल रही है। डेफिशिएंसी ऑफ आरबीसी, चलो एक आंसर तो सबने लगाया साथ में, बढ़िया है। लाल रक्त कणिकाएं जो हैं उनकी कमी हो जाती है तो हम कहते हैं एनीमिया हो गया। बट एक बात ध्यान से सुनना, एनीमिया में ना मेनली आरबीसी लेवल चेक नहीं करते, मेनली चेक करते हैं हीमोग्लोबिन, क्योंकि लाल रक्त कणिकाओं में पाया जाता है आपका हीमोग्लोबिन, और यही हीमोग्लोबिन किसी महिला के अंदर कम से कम बारह से लेकर के चौदह ग्राम तक होना चाहिए और पुरुषों में फोर्टीन टू सिक्सटीन ग्राम्स तक। ये एक सामान्य स्तर है। अगर महिलाओं में बारह से कम हो रहा है एनीमिया हो गया, अगर पुरुषों में चौदह से कम हो रहा है एनीमिया हो गया। हीमोग्लोबिन की कमी एक्चुअली बताती है एनीमिया हो गया है। तो आप बोलोगे मैम फिर आरबीसी कम हो गए तो, क्योंकि आरबीसी जो होते हैं ना वो हमारे साढ़े चार से छः मिलियन तक नॉर्मल वैल्यू देखी जाती है। एनीमिया जब होता है तो हीमोग्लोबिन की कमी होती है, और अगर आरबीसी की कमी होती है तो हम उसे कहते हैं एरिथ्रोसाइटोपिनिया, ठीक है, क्योंकि आरबीसी का ही नाम है एरिथ्रोसाइट। क्या मेरी बात सबको क्लियर हो रही है?
चलो, क्या मेरी बात सभी को क्लियर हो रही है? तो भाई याद रखना आरबीसी की कमी कहलाती है आपकी एरिथ्रोसाइटोपिनिया। नहीं है ऑप्शन में हीमोग्लोबिन तो ये आंसर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। डब्ल्यूबीसी की कमी को कहते हैं ल्यूकोसाइटोपिनिया, प्लेटलेट्स की कमी को कहा जाता है thrombocytopenia. Correct. Next question, milk of magnesia को आप कैसे यूज करते हो? क्या है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया? कौन बताएगा इसका सही आंसर? बहुत बढ़िया प्रिंसी, आरबीसी की अधिकता से पॉलीसाइथीमिया हो जाता है। चलिए जी, तो आंसर लगाइए एक बार फटाफट से। क्या करेंगे कि मिल्क ऑफ मैग्नीशिया कोई लेक्सेटिव है, कोई दर्द निवारक है, कोई सेडेटिव है या कोई एंटीबायोटिक होता है। आप में से कई लोगों के अलग अलग टेस्ट कि भैया शाम हो गई अब तो कुछ बढ़िया सा खाना है, बढ़िया सा भी मतलब क्या, भरा हुआ ऑयल वाला खाना, डीप फ्राई खाना कि आज तो आलू की टिक्की खाएंगे, आज तो छोले भटूरे खाएंगे। अब होता क्या है, जब तुम ये सारी चीज़ें खाते हो ना, उसके बाद पेट के अंदर आपके आमाशय में एसिडिटी बढ़ जाती है। अब आप क्या करोगे कि अब ठीक है भैया एसिडिक रिएक्शन बहुत ज़्यादा हो रही है तो चलो थोड़ा सा यहाँ पर इनो ले लिया जाए। इनो का सेवन करते हैं। बहुत सारी टैबलेट्स आती हैं, कभी गैस्ट्रिक इश्यूज हो गए, कभी आपको गैस बन जाती है, एसिडिटी बढ़ जाती है, तो आप क्या करते हैं, आप इनो का सेवन करेंगे या फिर मिल्क ऑफ मैग्नीशिया लिया जाता है, या फिर आप कोई टैबलेट ले लेते हो जिसे हम कहते हैं कि आपके बॉडी में एंटासिड का काम करेगी, एसिडिटी को कम करने का काम करेगी। करते हो कि नहीं? अब ये मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी ना आपका एक प्रकार का एंटासिड होता है जो एसिडिटी को कम करता है, अम्लीयता को कम करने का काम करता है। और अम्लीयता को कम करेगा तो दर्द निवारक तो है नहीं मैम, सेडेटिव जो नींद लेके आते हैं वो भी नहीं है, एंटीबायोटिक भी नहीं है, इसे लेक्सेटिव कहा जाता है, पेट को आराम देगा। और आपके बॉडी के अंदर कैसे काम करेगा, ये एंटासिड वाला काम करेगा। क्या मेरी बात क्लियर हो रही है? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया इनो के अंदर, बिल्कुल सही। तो ये सारी चीज़ें जो है, डीएसआर खा लिया मैम, बहुत सारे अलग अलग कैप्सूल्स आ गए, रैनिटिडीन, हिस्टिडीन, ये सब हमारे एसिडिटी को कम करते हैं। देखो नाम में लिखा है ना एंटासिड, एंटागोनिस्टिक मतलब विपरीत में काम कर रहा है एसिड के, तो आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है सबको? हाँ, ये जो ये जो डी कह रहे हैं, बताना जरा, एंटीबायोटिक जीवाणु को मारती है, एसिडिटी हुई है, जीवाणु को कहाँ से मारोगे, पेट में तो है ही नहीं कोई जीवाणु। आ जाओ अगले सवाल पे। येलो फीवर आपके बॉडी के अंदर अगर फैल रहा है तो किसके द्वारा फैलता है? जल्दी से बताओ भाई, फटाफट से बताएंगे। क्या हुआ मानसी?
चलिए बहुत ही शानदार। देखो क्लास चलेगी अभी लंबी, हम आपकी क्लास जो है आज सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को ख़त्म कराएंगे, तो इसीलिए आप लोगों की जो क्लास है वो लगातार आपकी चलने वाली है जब तक ये सवाल ख़त्म नहीं हो जाते। दस से साढ़े दस बजे तक क्लास चलेगी। ठंड पाओ, खाना पीना खाओ, साथ में सवालों को देखो, आराम से पढ़ते रहो, ठीक है। आज का काम सिर्फ पढ़ाई के बारे में है। तो कह रहा है कि येलो फीवर, अभी कोई बुखार है जिसका नाम है पीला बुखार, पीत ज्वर इसे आप कहते हो, ये किसके द्वारा फैल रहा है? आप आंसर कर रहे हो मादा मच्छर के काटने से। एक्चुअली आपकी बात ठीक है कि मैम अलग अलग हमारे मच्छर होते हैं, उसमें मादा मच्छर जो होती है ना वो प्रोटीन की कमी को पूरा करने के लिए जाती है और इंसानों को काटना शुरू कर देती है, और वहीं कोई बीमारी वाला मिल जाए तो वो सबका बीमारी जो है उसका वायरस फैलाती हुई भी दिखाई देती है। यहाँ पर ये जो पीत ज्वर है फ्लेवी वायरस, फ्लेवी विषाणु के द्वारा फैलता है। मादा मच्छर इसको फैलाने का काम करती है और इसके लक्षण में आपका पूरा शरीर कैसा हो जाता है, पीला पीलिया इसमें देखने को मिलता है। इसीलिए हम नाम क्या देना कि बुखार तो आएगा ही आएगा, विषाणु से द्वारा ये रोग जो है वो फैल रहा है। आपकी आंखें देखो इधर दिख रहा है कैसे पीली हो गई हैं, आंखें पीली हो गई मैम, शरीर पीला हो गया, इसीलिए हमने इसका नाम क्या दिया है, पीत ज्वर का नाम दिया है, यानी कि येलो फीवर इसको हम कहते हैं। किससे फैल रहा है ये पूछेगा, कौन फैला रहा है ये पूछेगा। और एक बात और याद रखना कि जो बीमारी कराता है उसको कहते हैं पैथोजन, यानी कि कारक जीव। अब वो पूछे भैया इसका कारक क्या है, तो विषाणु है। इसको फैलाने वाला कौन है, यानी कि वाहक कौन है, तो वाहक होते हैं मच्छर, जो बीमारी को एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक फैलाने का काम करते हैं। जॉन्डिस हो जाता है, इसके लक्षण है, पीलिया आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, आंखें पीली, त्वचा पीली। ठीक है भाई, यूट्यूब पे सारा कुछ पढ़ रहा है बढ़िया तरीके से, ठीक है, सारा कुछ आपकी क्लासेस जो है वो चल रही हैं, तो रोज़ टाइम टेबल को फॉलो करो। सुबह आठ बजे करंट अफेयर्स अमित सर पढ़ा रहे हैं बहुत ही शानदार तरीके से, ठीक है। मैं भी आपको सभी के इवेंट्स दिखा दूंगी। अमित सर जो है वो पढ़ा रहे हैं, उसके बाद आपके कल दीपक सर की भी क्लास होगी, जहां सर आप लोगों को कंप्लीट जो है जीएस का पोर्शन करा रहे हैं। फिर फिजिक्स केमिस्ट्री की क्लास है, फिर ग्यारह बजे आपकी मेरी क्लास है। तो भैया लगातार क्लासेस को फॉलो करो बस, ठीक है। Which of the following type of medicine is used to treat indigestion. अब देखो सेम चीज जो अभी डिस्कस करी थी, आपकी बॉडी में हुई है अपच, यानी कि इनडाइजेशन। तो इनडाइजेशन को कौन यहां पर कंट्रोल करता है, अपच को कौन संभालता है? अब बताओ कौन सी दवाई खाओगे? मेल मॉस्किटो क्यों नहीं काटता? इसीलिए क्योंकि उसकी बॉडी में वो प्रोटीन ऑलरेडी प्रेजेंट होता है, ठीक है। लेकिन फीमेल बॉडी में वो प्रोटीन की कमी होती है, तो अपने उस प्रोटीन की कमी को पूरा करने के लिए वो जाती है और सबको काटना शुरू कर देती है, ठीक है। आदित्य सर की क्लास कल होगी आपकी, जैसे लगातार रहती है सोमवार से।
सी और डी कह रहे हो एंटीबायोटिक की, तुम एंटीबायोटिक के कौन से अलग दीवाने हो भाई? एंटीबायोटिक का काम क्या है? सिर्फ बायोटिक, मतलब हम यहाँ पर क्या देखेंगे कि ये जीवाणुओं को मारने का काम करेगी, किसी ना किसी लिविंग जीव को मारने का काम करेगी। कभी सुने हो वायरस में कोई दवाई काम करी है? कोरोना वायरस हुआ था, कोई दवाई नहीं खाई थी, क्या खाया था? विटामिन बी और सी के कैप्सूल। क्या कर रहे थे वो? बॉडी में इम्यूनिटी को बढ़ा रहे थे। तो एंटीबायोटिक नहीं होगा, इसे एंटासिड कहा जाता है जो एसिडिटी को कम करती है। एंटीहिस्टामिन एलर्जी को खत्म करती है, जो आपने सुना होगा कि आपके बॉडी के अंदर अगर कोई एलर्जी हो जाती है तो एविल, सेट्रिजिन, बहुत सारी टैबलेट्स हैं जो एंटीहिस्टामिनिक काम करती है, एलर्जी को खत्म करेगी, एलर्जी के लिए आती हैं। एंटीबायोटिक आपके बॉडी में जीवाणुओं से लड़ती है, जीवाणुरोधी कहा जाएगा, और एंटासिड एसिडिटी को कम करने वाली दवाइयों को कहा जाता है। ये एक ग्रुप बना दिया है हमने कि भैया एंटीहिस्टामिन है, सारी एलर्जी की दवाई लिख दो, एंटासिड है, सारी एसिडिटी की दवाई लिख दो, तो याद रखिएगा। आ जाओ अगले सवाल। ह्यूमन के ब्लड प्लेटलेट्स में क्या बनता है जो कि थक्के जमाने में मदद करता है? प्रोथ्रोम्बिन, फिब्रिन, फ्रक्टोज या सुक्रोज? जल्दी जल्दी से बताएं। हाँ, एंटासिड जो है वो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, आपका मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड यहाँ पर हो जाएगा। ये भी क्या है, एक प्रकार का एंटासिड है। इनो है, रेनिटिडीन, हिस्टिडीन, इन्हीं की तो बात करी थी अभी हमने। ठीक है, आवाज सबको साफ आ रही है? चलो भाई, चीजें क्लियर हो रही है ना, तो सेशन को पहुंचाते जरूर रहना, अपने हर दोस्त यार तक लाइक कर देना, पहुंचा देना, बस यही काम तुमने करना है ना, और अपने सवालों को लगाते रहना। अब पूछा है कि प्लेटलेट्स के द्वारा ऐसा क्या बन रहा है जो कि थक्का जमाता है, तो ये पहला ही ऑप्शन हमारा मैम सही हो जाएगा, जिसमें है प्रोथ्रोम्बिन। प्रोथ्रोम्बिन का काम क्या है? ये है क्लॉटिंग फैक्टर, यानी कि थक्का जमाने वाला कारक। इसका मेन काम ही यही होता है कि ये आपकी बॉडी के अंदर क्लॉट बनाता है। ये काम कैसे करता है? क्लॉटिंग में काम करता है। याद रखिएगा, आपके बॉडी में कुल मिला के तेरह अलग अलग थक्का जमाने के लिए कारक पाए जाते हैं, तेरह क्लॉटिंग फैक्टर्स उपस्थित होते हैं। और ये दिए किसने थे, इसकी खोज किसने करी थी, तो उनका नाम था मैकफार्लेन। ठीक है, उनका नाम था मैकफार्लेन। तो अलग अलग आपके पाए जाते हैं, लेकिन मुख्य तौर पे आपके प्रोथ्रोम्बिन जो है वो आएगा, और प्रोथ्रोम्बिन आकर के एक थक्का बनाता है। कभी कोई पूछे क्लॉट का दूसरा नाम बता दो, तो फिब्रिन ही है जो क्लॉट का दूसरा नाम है। कि मैं अगर थक्का लिखूं, थक्का होता क्या है? आपने सबने सुना होगा कि हल्का सा कहीं चोट लगी, कहीं कोई कट लगा, तो मैम थोड़ी देर तक खून बहेगा, उसके बाद एक जालीदार नेटवर्क आ जाता है, मतलब एक क्लॉट सा बन के तैयार हो जाता है। बस वही फिब्रिन के नाम से जाना जाता है। क्लॉट है, थक्का है। क्लियर है सबको? चलो जी हाँ, विच, uh, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। Which one is not the cause of kidney stone formation? Kidney में स्टोन बनने के का एक मुख्य कारण कौन सा यहाँ पर नहीं होता? नहीं पूछा, नहीं, ठीक है, कौन सा नहीं होता, जल्दी से बताओ। हाँ भाई, खून जमना। साइंस की थ्योरी क्लास कब से चलेगी? साइंस की थ्योरी क्लास डेली सुबह ग्यारह बजे चल रही है, आप इसी चैनल पे अटेंड करिए। कल भी सुबह ग्यारह बजे आपकी क्लास रहेगी, आप जो है ले सकते हैं। एप्लीकेशन पे आपके भाई सारे के सारे पेड बैचेस जो हैं वो चल रहे हैं, वहाँ से आप इन्हें अटेंड कर सकते हैं, ठीक है। तो किडनी में ना कुछ इस प्रकार से जब आप देखते हो कि कहीं ना कहीं किडनी में पथरी बन रही है, आपने बोला कि पानी ज़्यादा पीने से तो हमेशा मैम किडनी की स्टोन्स खत्म हो जाती हैं, तो पहला ही कारक ऐसा है जो कि यहाँ पर गलत है। This is not the cause, मतलब अधिक पानी पीना इसका एक कारण नहीं है। बाकी तुम अगर डायबिटिक हो, डायबिटीज़ हो रखी है तो चांसेस बढ़ जाते हैं पथरी के। आप अगर बहुत ज़्यादा ऐसे मेवे खा रहे हो जिसमें ऑक्सलेट है, कैल्शियम की मात्रा बहुत है, तो भी आपके शरीर में पथरी बनने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और अगर आप बहुत ज़्यादा स्टोन फॉर्मिंग फूड्स को खा रहे हो तो भी सेम चीज़ आपको देखने को मिल जाती है। अगला सवाल, ह्यूमन रेस्पिरेशन से कौन सी गैस बाहर निकलती है? मिश्रण बाहर निकलता है गैसेस का, कार्बन मोनोऑक्साइड, ऑक्सीजन या फिर कार्बन डाइऑक्साइड? जल्दी से बताओ। मैम आपका साइंस फाउंडेशन का बैच आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन है, देखो ये एप्लीकेशन का नाम है आपका आरजी विक्रमजीत। अभी डाउनलोड कर लो इसको एक बार फटाफट से, ताकि आपको वहां पर साइंस का स्पेशल बैच जो है वो मिल जाए और आपकी जो भी दुख दर्द पीड़ा है भैया वो भी हल हो जाए, ठीक है। डी और बी लगा रहे हैं। ह्यूमन रेस्पिरेशन है, तुम सांस लिए, ऑक्सीजन अंदर गई, बाहर कौन सी छोड़ोगे? कार्बन डाइऑक्साइड। तो आंसर क्या होगा मैम? कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगा। अ, अच्छा, डी ऑप्शन हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड। अच्छा एक बात बताओ, साइलेंट किलर किसे कहते हैं? क्यों भाई, साइलेंट किलर किसे कहा जाता है? जल्दी से आंसर करेंगे। ये आपके चार ऑप्शन दिए हुए हैं, ऐसा कोई जो चुपचाप आके तुम्हें खत्म कर दे, साइलेंट किलर, वो कहलाती है आपकी कार्बन मोनोऑक्साइड। ये जहरीली है, अत्यधिक पॉइजनस है, याद रखना, ठीक है। और यही हमारी साइलेंट किलर होती है कि अगर कहीं सफोकेशन बहुत ज़्यादा है तो कार्बन मोनोऑक्साइड की मात्रा बहुत ज़्यादा है और इसी प्रकार से आपको सफोकेशन होकर के भी मृत्यु के चांसेस बढ़ जाते हैं, करेक्ट, तो कहा जाता है। अगला सवाल देखो, ये कुछ इस प्रकार से आपके छोटे छोटे से क्या हो जाती है, पथरी हो जाती है। कभी किडनी के अंदर होती है, कभी ये जो मूत्र वाहिनी नीचे की तरफ जा रही है जिसे यूरेटर कहा जाता है, यहाँ इस रास्ते में अटक जाती है। तो ये सभी हमारी क्या है यहाँ पर आपकी मुख्य तौर पे, अ, स्टोन्स कही जाती है।
अगला सवाल, कलर ब्लाइंडनेस क्या है? एएलपी का फॉर्म भरने जा रहे हो, आईसाइट टेस्ट सारे जितने भी दिए हुए हैं, मेसोपिक विजन के मतलब जितने भी आपके टेस्ट दिए हुए हैं, बिना जांच कराए मत लिखना, ये सारे टेस्ट एक बार अपने ज़रूर से करा लेना। प्रॉपरली उन्होंने बोला है साइकोलॉजी टेस्ट तो बाद में होगा, लेकिन उससे पहले छः बाई छः आंखें जो है वो बढ़िया मांगी है। विटामिन ए खाया करो बढ़िया तरीके से। पप्पू कुमार कह रहे हैं मैम प्लीज़ क्लास की टाइम डेली मॉर्निंग में 11 बजे आपकी क्लास चलती है भाई, डेली सुबह 11 बजे। कल भी सुबह 11 बजे होगी जिसमें मैं आपको हार्मोन पढ़ाने वाली हूँ, ठीक है। हार्मोन की क्लास होगी, थ्योरी में पढ़ेंगे, डिटेल में बढ़िया से, और फिर सवालों को करते हैं। कलर ब्लाइंडनेस क्या है? कोई जेनेटिक अनुवांशिक दिखाई दे रहा है, नॉन जेनेटिक है, लाइफस्टाइल से हो रहा है या लाइट से हो रहा है, तो याद रखना अनुवांशिक विकार ये यहाँ पर कहा जाता है। कलर ब्लाइंडनेस किसी भी विटामिन की कमी से नहीं दिखेगा, कोई आप जीवन की शैली अब बिगड़ी हुई है उससे भी नहीं दिखाई देगा, ये होता है आनुवांशिक तौर पे। तो कलर ब्लाइंडनेस के लिए ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा। मेनली जो हमें रंग दिखते हैं ना वो तीन दिखते हैं, रेड, ब्लू और ग्रीन, बाकी तो सब मिश्रण है मैम। ये प्राथमिक रंग है, तुम्हें पता है आंखें सिर्फ तीन ही रंग देखती हैं, लाल, नीला और हरा। बाकी तुम्हें जो भी कलर दिखता है, पिंक दिखेगा, ब्राउन दिखेगा, वो सब इन सेकेंडरी कलर्स में आता है, वो मिश्रण होता है। आ जाओ अगले सवाल पे। This is not caused by airborne transmission, कौन सा वायु जनित संचरण के कारण नहीं होता है? फैलता ही नहीं है, ठीक है, एयरबॉर्न नहीं है। हाँ जी, रोज आपकी लाइव क्लास होती है भाई, रिकॉर्डेड नहीं चलता, रोज क्लास लाइव होती है। चलो क्यूट पहाड़ी, अगर एएलपी का बैच ऐप पे शुरू होता है तो आपको सूचना दे दी जाएगी। अभी यूट्यूब पर लगातार क्लासेस चल रही हैं जो कि आपकी पूरी थ्योरी बेस्ड हैं, आप उन्हें अटेंड करिए। आपके चैनल पर प्लेलिस्ट भी बन चुकी है पूरे फिजिक्स केमिस्ट्री की, बायोलॉजी की, उन्हें जाओ जल्दी जल्दी से देखो, सेव कर लो, ताकि डेली जो क्लास आपकी होती है वो आप तक ज़रूर पहुंच जाए। डी ऑप्शन और बी ऑप्शन लगा रहे हैं, हेपेटाइटिस बी सही होगा। हेपेटाइटिस बी दरअसल आपके लिवर को प्रभावित करता है, यकृत को, और मुख्य तौर पे जो शराब का सेवन बहुत ज़्यादा करते हैं, अल्कोहल बहुत ज़्यादा लेते हैं, उनके अंदर भी ये लिवर जो है वो प्रभावित होता है। तो हेपेटाइटिस हमारा एक विषाणु से होने वाला रोग है, यानी कि वायरस से होने वाला रोग है। अब ये हवा से नहीं फैलता। टीबी हुआ है फैल जाएगा, चिकन पॉक्स हुआ है फैल जाएगा, खसरा हुआ है फैल जाएगा, लेकिन क्या नहीं फैलेगा? हेपेटाइटिस नहीं फैलता। लिवर के ऊपर सूजन आएगी, इसके अलावा थकान महसूस करोगे, आंखों और त्वचा पे पीलापन हो जाएगा, जॉन्डिस इसका एक प्राथमिक लक्षण दिखता है, पेट में दर्द रहेगा, उल्टी होंगी, मल का रंग जो है, कहते हैं ना फीकल मैटर का कलर जो पीला कलर होता है वो भी बदल जाता है, मल का रंग बदल जाता है। तो ये सारे जो आपके लक्षण हैं ये दिखाई देते हैं किसके? हेपेटाइटिस बी के। किससे हो रहा है ये? आपके विषाणु से हो रहा है, हेपेटाइटिस वायरस से होता है। क्लियर है? कोई समस्या किसी को?
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, this is known as a disease mostly caused by occupational health hazard. कितने लोग ऐसे हैं ना जो कहीं ना कहीं इंडस्ट्रीज में काम कर रहे हैं और एज अ लेबर अगर कोई भी काम कर रहा है ऐसी इंडस्ट्री में, उनको बहुत सारे ऐसे हेल्थ हजार्ड्स हो जाते हैं, बहुत सारी बीमारियां हो जाती हैं। तुमसे पूछा है सिफिलिस, सिरहोसिस, सिलिकोसिस या पार्किंसन, ये चार रोग पूछे जा रहे हैं, कौन सा ऐसा है जो व्यवसायिक स्वास्थ्य के खतरों के अंदर आता है? बताओ आंसर। ऐसे क्वेश्चन ना आते मैम, जितेंद्र भाटी कह रहे हैं मैम ऐसे क्वेश्चन ना आते। मेरे भाई मैं अलग से थोड़ी बना के लेके आई हूँ, ये RRB ALP 2018 के सवाल हैं जो आ चुके हैं, ना आते नहीं है, आ चुके हैं। तो भाटी साहब इन सारे सवालों के रिवीजन पे ध्यान दो और जो कल से 11 बजे सुबह क्लास होगी उसमें आपकी बायोलॉजी कराऊंगी, उन सभी पे ध्यान दो। ये नहीं कि हम सिर्फ ये एक्सपेक्ट करें चार सवाल रट के चले गए थे मैडम, पेपर नहीं निकला हमसे, भर्ती कम है ऊपर से तुम याद करके जाते हो। चलो सी और डी उत्तर लगा रहे हो, सिलिकोसिस आंसर सही हो जाएगा। देखिए ये आपका एक रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, यानी कि सिफिलिस जो होता है वो आपके प्रजनन तंत्र को प्रभावित करता है। सिरहोसिस होता है जिसे हम कहते हैं शराब पीने के बाद लिवर पे क्या हो जाती है, सूजन आ जाती है। तो लिवर के ऊपर अगर सूजन आ रही है किसकी वजह से, शराब के सेवन से, तो कहा जाता है लिवर सिरहोसिस हुआ है। पार्किंसन का रोग होता है, मस्तिष्क के अंदर लोगों को भूलने की बीमारी हो जाती है, ग्रंथियां ठीक से काम नहीं करती हैं। लेकिन सिलिकोसिस किससे होता है, सिलिका डस्ट से होता है। इधर देख रहे हो फेफड़े नॉर्मल है, सांस ले रहे हो ऑक्सीजन जा रही है, CO2 बाहर आ रही है। ये फेफड़ों की हालत देखो, यहाँ पूरे में क्या जम चुका है, सिलिका, ठीक है, जिसे हम कहते हैं सिलिका डस्ट। ग्लास इंडस्ट्री में, सीमेंट इंडस्ट्री में, जो अलग-अलग आपके किसी व्यवसायिक तौर पर जब आप वहाँ काम करेंगे तो डेफिनेटली सांस के साथ आपकी क्या जाएगी, ये सिलिका भी जाएगी। भाई धूल में अगर वो कण है तो फेफड़ों में भी जाएंगे और ऐसे व्यक्ति को इस प्रकार का रोग हो जाता है, उसके फेफड़ों में सिलिका जाकर के चिपक जाती है और वही रोग सिलिकोसिस कहलाता है। तो क्या मेरी बात सबको क्लियर हो रही है कि नहीं? हाँ भाई, क्लास कहाँ होगी? यहीं होगी, इसी चैनल पे होगी, RANKERS GURUKUL पे। तुम बहक कहाँ जाते हो, तुम्हें दिखा देते हैं एक बार, चलो पता नहीं कहाँ बहकते हो। देखो आपका जो यूट्यूब चैनल है, आप अपने यूट्यूब चैनल पे जाएंगे और इसी के साथ RANKERS GURUKUL जब आप सर्च करोगे यहाँ पर, जैसे अभी आपकी ये जो क्लास है ये आपकी चल रही है, इसी के साथ RANKERS GURUKUL को सबसे पहले क्या कर देना, देखो सब्सक्राइब कर देना, सारे नोटिफिकेशन जो है ना वो आपके पास पहुंच जाएंगे। चलो नीट बाद में पढ़ना, पहले इंस्पेक्टर लग जाओ। इधर देखो, यहाँ पहले सबसे पहला काम क्या करोगे, सब्सक्राइब कर देना ताकि जितनी भी क्लासेस यूट्यूब पे चल रही हैं ये आपके पास पहुंच जाएं। इसी के साथ यहाँ आपका एक लिंक है टेलीग्राम का, जहाँ RANKERS GURUKUL का टेलीग्राम चैनल है। ये टेलीग्राम चैनल है, आप देख सकते हो इसमें सब्सक्राइबर्स कितने हैं और क्या नाम है, क्या लोगो लगा हुआ है। इसी चैनल को जाकर फटाफट से ज्वाइन कर लेना ताकि आपके पास अभी जब ये क्लास खत्म हो तो पीडीएफ मिल जाए। सारी क्लास की इन्फॉर्मेशन पीडीएफ यहीं आपको मिलने वाली है। इसके अलावा आपकी जो लाइव क्लासेस रहती हैं वो कुछ इस प्रकार से आपको दिखाई देनी है। कल का ये इवेंट भी लगा हुआ है हार्मोन्स का। ये क्लास आपकी तेरह घंटे में लाइव होने वाली है। नोटिफाई मी का ऑप्शन ऑन कर देना तो नोटिफिकेशन मिल जाएगा तुमको। बाकी रेगुलर जो क्लास है वो आपकी इसी टाइम पर होती है, तो आप देख सकते हो और अपना बता सकते हो। ठीक है, अगले सवाल पर आते हैं। दही में मुख्य रूप से कौन सा अम्ल पाया जाता है? बेंजोइक, फ्यूमारिक, लैक्टिक या मैलिक? करो आंसर। मजा आ रहा है पढ़ने में कि नहीं? आरपीएफ, एएलपी प्रॉपरली पढ़ेंगे यार। अभी यूट्यूब पे हर चीज़ पढ़ाई जा रही है। जब तुम्हें फ्री में कंटेंट मिलता है तो तुम परेशान होते मैम पेड बैच, पेड बैच। जब पेड बैच आ जाता है तो मैम फ्री में नहीं पढ़ा रहे हैं, बताओ हमें। बेटा सब कुछ चल रहा है तो बढ़िया से तैयारी कर लो, ठीक है। और यूट्यूब पर लगातार पूरी क्लासेस जो है वो मिल रही हैं। आंसर लगाइए, अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे ध्यान दीजिए। क्लास अभी खत्म नहीं हुई है, क्लास अभी लंबी चलने वाली है, तो पहुंचा दो एक बार अपने सभी दोस्त यारों भाइयों बहनों तक, ताकि उन तक भी ये क्लास आपकी पहुंच जाए। दही के अंदर कौन सा एसिड है? लैक्टिक एसिड पाया जाता है। अच्छा पूछे मैलिक एसिड कहाँ है? क्यों भाई मैलिक एसिड कहाँ है? मतलब बढ़ चढ़ के आंसर दिया है मैम सी। मैलिक कहाँ होता है? तो याद रखना सेब में, एप्पल के अंदर पाया जाता है। ठीक, एप्पल में होता है क्योंकि एप्पल का ना पहले नाम था मेलस। क्या नाम था? मेलस। इसी के अंदर था मैलिक एसिड। अगला सवाल, radish is an example of मूली कोई बल्ब है, कोई जड़ है, कोई ट्यूबर है या कोई फल है? बताओ आंसर क्या है यहाँ पर मूली के बारे में पूछ रहा है। जब आप मूली को देखते हो तो आपको क्या लगता है कि मैम ये कोई तना दिख रहा है, कोई जड़ दिख रही है, कोई ट्यूबर दिख रहा है, कोई बल्ब सा दिख रहा है मुझे यहाँ पे? नहीं मेरे भाई, ठीक है, यहाँ आंसर बिल्कुल सही दिया है। ये देख पा रहे हो मूली, मूली की बात करूँ तो एक प्रकार की क्या है, ये जड़ है। मतलब अलग अलग ये जो आप देख पाते हैं ये सभी हमें क्या दिखाई देती हैं, एक तरह से जड़ का मॉडिफिकेशन दिखाई देती है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं, जब आपसे बात करी जाती है कि ट्यूबर क्या होता है, तो आलू जब उगता है ना तो पोटैटो का ट्यूबर नाम देते हैं कि पोटैटो जो उगा है वो किसके द्वारा, तो ये देख सकते हो ये छोटे छोटे से ट्यूबर हैं, यही क्या बनाएंगे आपके आलू को बनाते हैं। तो ये ट्यूबर का उदाहरण है। पीछे हमने मूली को यहाँ पर देखा। इसके अलावा अगर पूछे बल्ब किसका बनता है, तो प्याज का बल्ब बनता है। तुम क्या खाते हो प्याज में? तो बोलोगे पत्तियां खाते हैं। भाई प्याज में जो भी आप खा रहे हो वो क्या है, वो उसकी पत्ती है, कोई जड़ नहीं है, कोई तना नहीं है, कोई आ, अलग से मॉडिफिकेशन नहीं है, वो उसकी पत्ती कही जाती है। ठीक है, तो ये आप देख पा रहे हो, ये कहलाता है अनियन बल्ब। तो मॉडिफिकेशन याद करेंगे कि भैया अगर जड़ के बारे में पूछ रहा है तो रेडिश है, आप बात करेंगे मूली के बारे में तो ये सब हमारे जड़ के मॉडिफिकेशन दिखाई देते हैं। ठीक, अगला सवाल, मानव के शरीर में जो वर्टिब्रेट्स हैं ये किसका हिस्सा दिखाई देते हैं? कशेरुक किसका एक हिस्सा नजर आ रहे हैं? लगाओ आंसर फटाफट से।
मैम क्या आप ओनली रेलवे की तैयारी करवाते हो? नहीं नहीं भाई, सबकी तैयारी चल रही है आपकी एप्लीकेशन पे, एसएससी सीजीएल की, यूपीएसआई की, सबके अंदर जितनी साइंस आती है उसकी जिम्मेदारी तुम मैडम पे छोड़ दो, पढ़ना शुरू कर दो, बस इतना काम कर लो, ठीक है। तुम्हारे सारे सब्जेक्ट्स जो हैं वो सभी सब्जेक्ट एप्लीकेशन पे चल रहे हैं, कंप्लीटली सारे बैचेस आपके लाइव हैं, आप एक बार चेक कर सकते हैं। फिलहाल आंसर जो आ रहा है कि ये किसका भाग है, ये आपके स्पाइनल कॉर्ड का एक भाग दिखाई देता है। वर्टिब्रेट्स कशेरुक किसका एक भाग है? स्पाइनल कॉर्ड का। मान लो कि तुम्हारे ब्रेन से ऊपर की तरफ ब्रेन है, यहाँ पर छोटी छोटी सी हड्डियां लगी हुई हैं, इन्हें हमने कहा कशेरुक। और इस कशेरुक के जस्ट बीच में से एक नस निकल रही है जिसको हम नाम देते हैं स्पाइनल कॉर्ड। तो ये किसका हिस्सा दिख रही है? ब्रेन का, लिवर का, इंटेस्टाइन का, या फिर आपके स्पाइनल कॉर्ड का? Answer is option number C. ठीक है, सैम स्मिथ डिसअपॉइंट मत हुआ करो यार, तुम बहुत डिसअपॉइंट होने लग गए हो अब, हैं। देखो इधर, ये है आपका जिसे हम नाम देते हैं आपका ब्रेन, और ब्रेन के नीचे से निकलती हुई स्पाइनल कॉर्ड। ये देख पा रहे हो कैसे हड्डियां दिखाई दे रही हैं, यही हड्डियां कशेरुक हैं। मतलब आपकी 26 टोटल हड्डी होती हैं वर्टिब्रल कॉलम में, जिन्हें हम क्या नाम देते हैं, जिन्हें हम कहते हैं आपकी वर्टिब्रल कॉलम या कशेरुक स्तंभ। इसी के बीच में से एक नली निकलेगी जिसे स्पाइनल कॉर्ड कहा जाता है। ठीक है, चलो तो ये कहलाती है आपका आंसर हो गया। अगला सवाल, ये देख पा रहे हो पूरी की पूरी रीढ़ की हड्डी है। पांच भागों में मैं इसको बांटूंगी, कितने भाग बने इसके? पांच, और हड्डी कितनी है? 26, टोटल 26 हड्डी होती है। पहले भाग में सात हड्डी, सॉरी पहले भाग में सात हड्डी, दूसरे में बारह, फिर पांच हड्डी, फिर अकेली एक रह गई, फिर एक और रह गई, जिसे हम पहले कहते थे ना पूंछ होती थी, वो वैसी ही पूंछ ये दिख रही है तुम्हें। इसको याद करते हैं सी टी एल एस सी सात बारह पाँच एक एक। बस ये कोड याद करके जाना, दुनिया भर के फोन नंबर्स याद रखते हो, ये कोड रखना सी टी एल एस सी सात बारह पाँच एक एक की मैम पहला भाग सर्वाइकल का सी, दूसरा वक्ष गुहा आपका थोरेसिक बारह, फिर उदर भाग अमाशय वाला लंबर पांच हड्डी, फिर नीचे की तरफ कूल्हे की हड्डी आई सैक्रम पांच, फिर नीचे आपकी एक पूंछ वाली हड्डी एक अकेली। तो टोटल कितनी हो गई? छब्बीस हड्डियां जो आपके अंदर उपस्थित दिखाई देती हैं। ये वयस्क मनुष्य की बात कर रहा है। ऑल राइट, अगला सवाल बढ़ते हैं। अगला सवाल देखो, व्यक्तियों के पाचन तंत्र की अगर जांच करनी हो, डॉक्टर साहब कोई ना कोई टेस्ट लिख देते हैं। कौन सा ऐसा टेस्ट है जो पाचन तंत्र की जांच करने में देखा जाता है? ऑक्सिलोस्कोप, माइक्रोस्कोप, एंडोस्कोप या रेडियोग्राफ। तुम्हारा पाचन तंत्र टेस्ट होना है, बताइए आंसर।
हितेश जी सीजीएल की तैयारी करो, बढ़िया से एसएससी सीजीएल में लग जाओ भाई। आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट है, आपका पेपर जो है वो जुलाई अगस्त में आपका होने वाला है, तो अपनी तैयारी अभी से शुरू करिए। पाँच से छः महीने रज के बढ़िया लग के तैयारी कर लो, एक बार में कि मैं एक बार में ही पेपर जो है वो क्लियर करना है, तो प्रॉपरली अपनी तैयारी को इस प्रकार से करें। सी आंसर आ रहा है एंडोस्कोप। आप सबने टेस्ट सुना होगा जिसे कहते हैं एंडोस्कोपी। एंडोस्कोपी, एंडोस्कोपी, कोलोनोस्कोपी, ये सब टेस्ट होते क्या हैं? तो देखो जरा, बॉडी के अंदर ना एक पतली सी ट्यूब जिसके आगे कैमरा लगा है, ये आप देख पा रहे हो डॉक्टर ने क्या किया, आपके बॉडी में आपके मुंह के रास्ते पेट तक एक पतली सी ट्यूब इंसर्ट करी, उस ट्यूब के आगे कैमरा लगा हुआ है। तो जब ये पतली सी ट्यूब क्या होती है, अंदर की तरफ जाती है, आपके आमाशय को चेक करती है, तो बराबर में डॉक्टर साहब बैठ करके ना इस मॉनिटर पे देख रहे होते हैं कि तुम्हारा आमाशय दिख कैसे रहा है। इस जांच को एंडोस्कोपी की जांच कही जाती है। देख पा रहे हैं सभी? हाँ भाई, सरिका भारती, अच्छा, तो इसे नाम देते हैं आपका एंडोस्कोपी। ये आपके ऊपर से लेके पूरी आहार नाल की आमाशय तक जांच करेगी कि कैसे कहीं कोई घाव, जख्म, कोई इन्फेक्शन किसी प्रकार का तो नहीं। अगला क्वेश्चन बताएंगे, बताओ भाई आंसर। ऑनलाइन पीडीएफ के लिए, ऑनलाइन पीडीएफ आपकी RANKERS GURUKUL के टेलीग्राम चैनल पे मिल रही है। क्लास का नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स खोलो एक बार जल्दी से, एक लिंक दिया होगा कि पीडीएफ के लिए इस लिंक को ज्वाइन करें, वहीं मिलती है आपकी पूरी पीडीएफ। तुम्हें हो गई है एलर्जी। अब एलर्जी के लिए मैम रेस्ट टेस्ट हो गया, आईजीई एंटीबॉडी का टेस्ट हो गया, एलिसा का टेस्ट हो गया। वो कह रहा है कौन सा नहीं आता। यार तुम सारे टेस्ट करा लो लेकिन हीमोग्लोबिन का थोड़ी कराओगे। क्यों भाई, हीमोग्लोबिन का थोड़ी कराओ कराओगे। तो हीमोग्लोबिन की जो जांच होती है हमारी, हीमोग्लोबिन की जो जांच होती है वो नहीं होती। एलिसा टेस्ट हमारा जो होता है ये एड्स के लिए होता है। आपका जो मुख्य तौर पे रेट्रोवायरस से एड्स होता है, एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम जिसे कहते हैं। और आईजीई जो टेस्ट है ये हमारा एंटीबॉडी का टेस्ट होता है, ठीक है, याद रखना। एंटीबॉडी का ही दूसरा नाम होता है इम्यूनोग्लोब्यूलिन। तो इम्यूनोग्लोबुलिन को मैंने शॉर्ट में क्या लिख दिया, आईजी। आईजी मतलब इंस्टाग्राम नहीं है यहाँ पे, इम्यूनोग्लोबुलिन का नाम दिया हुआ है, ठीक है। अगला सवाल बढ़े, हीमोग्लोबिन की जांच नहीं होती मैडम इसके लिए। अगला है, इनमें से कौन सा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन अमीबा में देखा जाता है? अलैंगिक जनन किस प्रकार का होगा? बीजाणु गठन, बाइनरी विखंडन, वनस्पतिक प्रसार है या बडिंग देखा जाएगा? करिए आंसर इसका क्या होगा। अच्छा, चलिए कविता, एक बार ना आप अपने एप्लीकेशन पर जाएंगे आरजी विक्रमजीत, वहां पर आप लोगों को क्या मिल जाएगा, पूरी तरह से सारी डिटेल्स जो हैं वो आपको पता चल जाएंगी कि भाई कौन कौन से कोर्सेज आपके वहाँ पे चल रहे हैं। ठीक है, कोई भी समस्या अगर आपको लगती है तो आप वहाँ से एक बार चेक कर सकते हो। चलो, ट्वेल्थ पास हूँ मैम, ग्रेजुएशन कर रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, आप ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाएगी तो सीजीएल भर देना, अगर बारहवीं पास हैं तो सीएचएसएल का पेपर जो होगा आपका उसको आप अप्लाई करिएगा। एसएससी सीएचएसएल का एग्जाम होगा, उसका भी पेपर आपका जुलाई अगस्त के महीने में ही होगा, आप उसकी तैयारी अभी से शुरू कर सकते हैं। बी आंसर आ रहा है बाइनरी फिशन, एक अजीब सा स्ट्रक्चर। कैसा स्ट्रक्चर मैम, जिसका ना कोई शेप है ना कोई आकार है, ये दिखता है मुझे अमीबा। इसके बीच में प्रॉपरली एक न्यूक्लियस होगा, मतलब हर सेल के अंदर क्या होता है, केंद्रक होता है, तो इसके पास भी है। इसका न्यूक्लियस विभाजित होता है और अपने आप कुछ इस प्रकार से दो अलग अलग डॉटर कोशिकाएं जो हैं वो बन जाती हैं, इन्हीं को कहते हैं इनकी बेटी कोशिका। अमीबा के अंदर आपको जब भी प्रजनन की बात आएगी तो ये एक सेल था, किसमें बदल गया, दो अलग अलग बेटी कोशिकाओं के अंदर। इसी को कहते हैं द्विविखंडन। ठीक है, द्विविखंडन इसे कहा जाता है, यानी कि बाइनरी फिशन। तो पूछे कौन सी क्रिया काम कर रही थी, बाइनरी फिशन यहाँ पर काम कर रहा था। B option is the correct one. Next कह रहा है मानव में अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है। आप बताओ तुम आंसर, कौन सी एंडोक्राइन नहीं देखी जाती? हाँ जी, वॉचिंग फ्रॉम कश्मीर, बहुत बहुत शुक्रिया भाई। क्रिश भैया तुम कैसे दुविधा ले रहे हो, तुम्हें ये मतलब होना चाहिए कि मैम सवाल अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा। क्यों भाई, क्वेश्चन करने में मदद, क्वेश्चन करने में मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा, जल्दी से बताओ एक बार। मजा आ रहा है? सारे क्वेश्चंस को देख के ऐसा तो नहीं लग रहा कि कहीं मैम मेरे को ओवर कॉन्फिडेंस में हूँ? अभी तक हम लोग 43 क्वेश्चन नंबर पे हैं। 43 में से कितने सवाल तुमने गलत कर दिए, कितने की संख्या लिख ली कि मैम मैंने 10 गलत किए, 15 किए, 40 ही पूरे गलत कर दिए। आप जब भी मॉक टेस्ट लगाएंगे ना, आपको ये अंदाज़ा होगा कि हम कितने पानी में हैं, यानी कि हमारा लेवल क्या है, अभी हमने गलतियां कितनी करी हैं। अब आज जब ये क्लास खत्म हो जाएगी ना, उसके बाद एक काम तुम्हें करना है, ज़रूर ज़रूर से करना है, ये वादा कर दो एक बार मुझसे कि आप जितने भी सवाल इस सेशन में गलत करोगे, क्योंकि ये previous year question है, तुम अलग से उठा करके कहीं से भी अगर देखोगे तो सोल्यूशन के साथ आपकी ये क्लास जो है वो की जा रही है। आप लोग जितने भी सवाल गलत करेंगे ना, उन गलतियों को जा करके दोहराओगे, उसका टॉपिक रिवाइज करोगे। ये काम तुम्हें आज का एक होमवर्क वाला ज़रूर यहाँ पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो फिलहाल आंसर कौन सा आ रहा है, लिवर। लिवर हमारी क्या नहीं है, एक एंडोक्राइन ग्लैंड नहीं है, क्योंकि ये कहलाती है एक एक्सोक्राइन ग्लैंड, इसे कहते हैं एक बहिस्रावी ग्रंथि।
ठीक है, जो भी नोट्स बना रहे हैं साथ में इन चीज़ों का भी ध्यान रखिएगा। बहिस्त्रावी ग्रंथि होती है, बहिस्त्रावी ग्रंथियों से ही हमारा पित्त रस जो है वो बन रहा है और ये जाकर के आपके पित्ताशय नाम के गॉल ब्लैडर में इकट्ठा हो जाता है। तो पित्ताशय जो होता है वो आपके बने हुए पित्त को इकट्ठा करने का काम करता है, रखने का काम करता है। ठीक है, अगला सवाल, प्रकाश संश्लेषण के दौरान कौन-कौन से प्रोडक्ट बनकर तैयार होते हैं? आपके प्लांट में, पाद, पादप में जब भी फोटोसिंथेसिस होती है तो कौन से प्रोडक्ट्स हैं जो बन करके तैयार होते हैं? Glucose, water and oxygen, glucose and oxygen, starch and oxygen या स्टार्च वाटर एंड ऑक्सीजन। करो आंसर। चलो सी आंसर लगा रहे हैं, स्टार्च और ऑक्सीजन यहाँ पर बनता है। क्यों भैया, स्टार्च बनता है या ग्लूकोज बनता है? आप मुझे ये आंसर लगाएं सबसे पहले। प्लांट्स के अंदर स्टार्च बनेगा या ग्लूकोज बनेगा? कुछ ए कह रहे हैं, कुछ यहाँ पर आंसर लगा रहे हैं ऑप्शन नंबर डी। ये सीरीज डेली चलेगी, सीरीज आपकी डेली सुबह ग्यारह बजे चलती है, तो डेली सुबह ग्यारह बजे उसमें आप जुड़ सकते हैं। चलो कुछ ए लगा रहे हैं, कुछ डी लगा रहे हैं, बहुत ही बढ़िया। लेकिन अगर मैं तुमसे बात करूं कि यार ना तो तुम्हारा ए सही है ना तुम्हारा डी सही है, ग्लूकोज और ऑक्सीजन बनती है। क्या बनती है? ग्लूकोज और ऑक्सीजन। देखो एक फोटोसिंथेसिस की सिंपल सी रिएक्शन यहाँ पर क्या होती है कि जब भी आप कहते हो फोटोसिंथेसिस हो रही है मतलब पत्तियों में खाना बन रहा है, पत्तियों के अंदर अपना किचन जो है वो चल चालू हो चुका है। तो यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड प्लस पानी मिलकर के क्या बनाते हैं आपका C six H twelve O six plus oxygen. इसको कर दो बैलेंस, यहाँ पर ये बन गया हमारा ग्लूकोज। ठीक है, ये क्या बन जाता है यहाँ पर? ग्लूकोज बन जाता है। तो याद रखिएगा ग्लूकोज बनता है और ऑक्सीजन बनती है। इसको मैं जस्ट रिवर्स कर दूं ना तो रेस्पिरेशन की रिएक्शन बन जाएगी कि आपकी बॉडी में ऑक्सीजन जाएगी, किसके साथ मिलेगी? ग्लूकोज के साथ मिलेगी, और जब मिलती है तो क्या बनाती है मैम? कार्बन डाइऑक्साइड बनाती है और साथ में पानी बनाती है और एटीपी के रूप में ऊर्जा भी बनाती है। छत्तीस से अड़तीस एटीपी बनाती हुई नजर आती है। ठीक है, तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर क्या सही हो जाएगा हमारा? बी यहाँ पर सही हो जाएगा, क्योंकि पूछ रहा है प्रकाश संश्लेषण में ग्लूकोज बनाएगा और स्टार्च के रूप में इकट्ठा करके पत्तियों में रख देगा कि लो भैया खाने का भंडारण स्टार्च के रूप में किया जाएगा। ठीक है, चलो अगला सवाल, आपको स्वाद का पता लगाने के लिए जो रिसेप्टर्स पाए जाते हैं वो कौन से रिसेप्टर्स होते हैं, उनका नाम क्या होता है, ये पूछा जा रहा है। जल्दी से बताओ। ये प्रश्न थ्योरी में भी आएगा, क्यों नहीं आएगा भाई, थ्योरी कराएंगे तो थ्योरी के अंदर भी आएगा।
What are the receptors for detecting taste? Sensory, chemical, olfactory या फिर गस्टेटरी। सबका अलग अलग काम है। शरीर में तुम्हें अगर मिर्च भी लग रही है ना तो उसका भी अलग रिसेप्टर होता है। आपके शरीर में हर चीज़ के लिए एक ना एक रिसेप्टर पाया जाता है। जैसे मैं अगर कहूँ कि आपको किसी ने टच किया, किसी ने पिटाई कर दी, तो सेंसरी रिसेप्टर्स काम करते हैं। आपके जो सेंस ऑर्गन है, आँख, कान, नाक, मतलब आपके जितने भी सेंस ऑर्गन्स हैं वो काम करना शुरू कर देते हैं, तो उसका रिसेप्टर काम करेगा। केमिकल रिसेप्टर्स का काम क्या होता है कि आपके कोई भी बॉडी में केमिकल जाता है, ये काम करेंगे। फिर कह रहा है ओल्फैक्टरी, स्मेल के लिए काम करते हैं। अगर आप बात कर रहे हो सूंघने की कि कोई भी खुशबू आ रही है, वो खुशबू नाक से सीधे कहाँ जाती है? ओल्फैक्टरी रिसेप्टर्स के ऊपर जाती है, और यही क्या करते हैं, स्मेल करके बताते हैं, और आपको पता चल जाता है कि घर में आज बना है मटर पनीर, बनता है कि नहीं। लेकिन स्वाद का अंदाजा किससे लगता है मैडम? इन्हीं गस्टेटरी रिसेप्टर्स से लगता है, जो कहाँ पाए जाएंगे? आपके जीभ के ऊपर पाए जाते हैं। तो गस्टेटरी वर्ड आ जाए, जीभ के लिए लिंगुआ वर्ड आ जाए, ठीक है, इन सभी को यहाँ पर याद रखना। ये सब किसके लिए आ रहे हैं? स्वाद के लिए। आपकी जीभ पर वैसे भी स्वाद की कुछ कलिकाएं पाई जाती हैं, यानी कि ये जीभ है तो टिप पर कहते हैं ना मम्मी टिप पे नमक चख के बताती हैं, तो नमकीन है, मीठा है, इधर कुछ खट्टा स्वाद होगा, पीछे की तरफ कुछ कड़वा स्वाद आएगा, बिटर टेस्ट वर्ड पाया जाता है। यहाँ पर खट्टा है, सोर है, ठीक है, ये आपको मीठा स्वाद, नमकीन स्वाद, स्वीट, सॉल्टी, सोर, बिटर, ये अलग अलग टेस्ट बड्स भी हमारी जीभ पर ही पाए जाते हैं। चलो, in plants the carbohydrate which are not used immediately are stored in the form of water. बताइए आंसर। मैम मैं लॉ का स्टूडेंट हूँ, डिटेल में, डिटेल में रोज़ सुबह ग्यारह बजे मैं आपकी बायोलॉजी जो है वो कवर करा रही हूँ। आप लोग वहाँ पर मेरे साथ जुड़ करके डिटेल में बात कर सकते हैं, ठीक है। सभी क्लासेस जो आपकी हुई हैं वो डिटेल में अब तक हुई हैं और ऐसे ही लगातार चल रही हैं। कल हार्मोन्स को पढ़ेंगे एकदम डिटेल में। बताओ भाई फटाफट से, fatty acid, amino acid, starch है या फैट है? तो अभी बात करी थी, होता ना कि मम्मी ने चावल के डब्बे में पैसे छिपा के रखे थे, अलग से स्टोर करके रखे थे। तुम्हारी बॉडी, आपके बॉडी के अंदर जो लिवर है वो ग्लाइकोजन के रूप में ऊर्जा को छिपा के रखता है कि यार ये नादानी करेगा ना तो मैं एनर्जी दे दूंगा ग्लाइकोजन ग्लूकोज में बदल के। ऐसे ही प्लांट्स भी एनर्जी को स्टोर करके रखते हैं, किसके रूप में? स्टार्च के रूप में। जो भी हमारे आवश्यकता में नहीं आते, तत्काल उपयोग में नहीं आते, वो वाले कार्बोहाइड्रेट्स स्टार्च के रूप में हो जाते हैं। और स्टार्च आपका कौन सा कार्बोहाइड्रेट है? तो पॉलीसेकेराइड कहा जाता है, ठीक है। ये बहुलक होता है जो छोटी छोटी सी इकाइयों से मिलकर के बना होता है। क्लियर है सबको? अगला सवाल बताओ, मानव पुरुषों में मूत्र और शुक्राणु दोनों के लिए एक सामान्य मार्ग, एक कॉमन पैसेज कौन सा होता है? ओविडक्ट, यूरेटर, यूरेथ्रा या वास डिफरेंस? लगाइए जी आंसर।
कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखो मैं तुमसे एक ही चीज़ कहूँगी, साइंस तुम आज पहली बार पढ़ रहे हो तो आप सभी को समझ के चलना है। बहुत लोग क्या करते हैं, रट्टा मार देते हैं, मैम वन लाइनर मिल जाए याद कर लेते हैं, चार सवाल मिल जाए याद कर, कर लेते हैं, टॉप हंड्रेड क्वेश्चन एएलपी के मिल गए याद कर लिए। नहीं कर रहे हैं यार ऐसे काम। कॉन्सेप्ट के साथ चलो, बेसिक क्लियर करते हुए चलो, एक एक चीज़ आपको बेसिक के साथ मैं कराऊंगी। साइंस में एक नंबर तुम्हारा कम नहीं होने दूंगी, लेकिन रोज़ सुबह ग्यारह बजे वाली क्लास को अटेंड करो ताकि आपके बेसिक सारे जो हैं वो यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। पीवाईक्यू का सेशन था जहां हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को कवर कर रहे हैं। सी आंसर आ रहा है, बहुत ही बढ़िया। यूरेथ्रा आपका कॉमन पैसेज बन जाता है स्पर्म के लिए भी और यूरिन के लिए भी, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला, which of the following is not a pollinating agent for cross pollination. परागण के लिए एक, आप कह सकते हो पर परागण के लिए एक एजेंट यहाँ पर काम नहीं कर रहा, वो पानी है, जानवर है, हवा है या फिर पौधे हैं, या फिर पौधे हैं। जल्दी जल्दी से बताओ। हाँ, ग्यारह बजे रोज यूट्यूब पर सुबह कुंदन चौरसिया, बिल्कुल। अभी जो कह रहा है कि परागण का मतलब क्या हो गया मैम, देखो परागण मतलब होता है पॉलिनेशन। एक फूल से दूसरे फूल तक क्या ट्रांसफर हो रहा है, पॉलन ग्रेन्स ट्रांसफर हो रहे हैं। मैंने कहा ये मेरे पास कोई एंथर है, ठीक है, यहाँ पर क्या है, छोटे छोटे से पॉलन ग्रेन्स हैं, परागकण है। ये परागकण उड़ करके भी जा सकते हैं हवा के रास्ते, हवा के रास्ते की हवा चली और यहाँ से उड़ करके कहाँ चले गए, ये जो आपका फीमेल गैमीट था, ठीक है, यहाँ तक पहुंच गए। अब अगर ये उड़कर गए हैं तो हवा एक एजेंट का काम करेगा। मान लो कोई जानवर आया, कि कोई भी पक्षी आता है, कोई मक्खी आती है, मक्खी आती है इसके ऊपर बैठती है और उसके बाद यहाँ चली जाएगी, तो क्या होगा, वो भी एक तरह से एजेंट का काम करेगी। इसके अलावा पानी की बात करूँ कि मैम पानी का बहाव आया, पॉलन ग्रेन्स को उड़ा करके ले गया, ये भी कैसा काम कर रही है, आपके एक पॉलिनेटिंग एजेंट का काम कर रही है। लेकिन ये प्लांट्स काम नहीं करे, पौधे थोड़ी अपने आप परागण कराते हुए नजर आएंगे, तो प्लांट्स एक एजेंट नहीं है। अगर आपका पानी से पॉलिनेशन हो रहा है तो नाम दिया जाता है हाइड्रोफिली। जानवरों से होता है तो आप नाम देते हो यहाँ पर जूफिली। अगर हवा से होता है तो एनीमोफिली। तो सबका अलग अलग नाम आपका यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो ये सब रास्ते हैं जिससे पौधे के अंदर क्या होता है, पॉलिनेशन देखने को मिल जाता है। ठीक है, अगला सवाल, अंटार्कटिका में गहरे समुद्र में गर्म पानी के गर्म झरने हैं, बर्फ हैं, इन आवासों में सबसे ज्यादा तुम्हें क्या मिलेगा? वायरस, बैक्टीरिया, अमीबा या यूग्लीना? करो आंसर, जल्दी जल्दी से बताओ एक बार, फटाफट से फटाफट से आंसर करेंगे।
स्वपरागण भी होता है, बिल्कुल होता है भाई। एक होता है परपरागण, एक होता है स्वपरागण, एक सेल्फ पॉलिनेशन, दूसरा क्रॉस पॉलिनेशन। दो प्रकार के आपके परागण जो है वो देखे जाएंगे। कल हार्मोन्स पढ़ते हैं, उसके बाद आपकी एक क्लास करेंगे जिसके अंदर पादप में होने वाला रिप्रोडक्शन को बिल्कुल डिटेल से समझेंगे। बाकी देखो, अगर ये क्लास पसंद आ रही है ना तो अपने हर दोस्त यार भाई बंधु तक पहुंचाते रहो, क्योंकि मैं तो तुम्हारे लिए एएलपी के सारे क्वेश्चंस को लेकर आ चुकी हूँ जो तुम्हारे एक नहीं दो नहीं हर एग्जाम में मदद करने वाला है। अब बारी तुम्हारी है, तो अपने हर दोस्त यार तक पहुंचा देना। क्लास अभी तुम्हारी लंबी चलने वाली है। कह रहा है कौन रह सकता है, तो ये जो बैक्टीरिया है ना, मर्जी चाहे जहां छोड़ दो मैडम, गर्म से गर्म पानी में, ठंडे से ठंडी जगह पर, ये एसिडिक कंडीशन हो कहीं, खारे पानी में, ये हर जगह रहता हुआ नजर आता है। तो बैक्टीरिया जो है ये आपको प्रॉपरली इनकी ग्रोथ जो है वो कहीं भी दिखाई देगी। ऐसे बैक्टीरिया को जो कहीं पर भी रहते हैं ना, उनको हम कहते हैं आर्किया बैक्टीरिया। ये भी इनकी क्या है, एक प्रकार की श्रेणी यहाँ पर देखी जाती है। एक होते हैं सच्चे बैक्टीरिया जिसमें माइकोप्लाज्मा आपका आता है, साइनोबैक्टीरिया जिसे हम यहाँ पर कहते हैं। क्लियर है? अगला सवाल देखिए, रक्त का कौन सा घटक भोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन युक्त अपशिष्ट का परिवहन करता है? Which component of the blood transports food, carbon dioxide and nitrogenous waste? क्या आंसर होगा, जल्दी से बताओ। मतलब इतना इंपॉर्टेंट क्लास चल रहा है और इनको मतलब किससे है? नेहा कुमारी से। बेटा नेहा कुमारी सिलेक्शन लेके निकल जाएगी, तुम शक्ल देखते रह जाओगे नेहा कुमारी को, कमेंट करते रह जाओगे। कुछ नहीं रखा, वैसी भर्ती नहीं देती सरकार। पांच साल बाद मिली है, तीन साल बाद यूपी पुलिस की भर्ती मिली है। जब मिल रहा है ना मौका तो पेपर चाहे जो भी भरा हो, तैयारी ऐसे करो कि तुम्हारा एग्जाम में प्रॉपरली एक सीट तुम्हारी पक्की हो। ये नहीं कि मैम नेहा कुमारी का हो गया मैं तो उसको कमेंट करता रह गया। अरे इधर ध्यान दे लो, है इतनी इंपॉर्टेंट चीजें चल रही हैं, इन्हें नेहा कुमारी से मतलब है। रक्त का कौन सा घटक काम करता है, तो वहां हमारे मुख्य तौर पे ये जो आरबीसीज होते हैं, ये रेड ब्लड सेल्स जिनकी हम बात करते हैं, ये हीमोग्लोबिन को लेकर जाते हैं और वही हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को, आपके जितने भी पोषक तत्व हैं उनको, और इसी के साथ नाइट्रोजन युक्त जो भी वेस्ट प्रोडक्ट होगा उसको पहुंचाते हुए नजर आते हैं। तो ये सब चीज़ें जो आपकी मुख्य तौर पे पाई जाती है ना, आप कहते हो ब्लड है, भाई ब्लड के अंदर एक लिक्विड बह रहा होता है, उस लिक्विड को नाम देते हैं प्लाज्मा, और इसी प्लाज्मा के अंदर ये सब की उपस्थिति दिखाई देती है। बीच में कुछ आपके लाल रक्त के सेल, रेड ब्लड सेल, कुछ वाइट ब्लड सेल हो जाते हैं, कुछ आपके थक्के जमाने वाले प्लेटलेट्स हो जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या होती हैं आपको नजर आती हैं। ठीक है, हमेशा याद रखना कि जब भी बात आएगी लाल रक्त कणिकाओं की तो इनके पास हीमोग्लोबिन है, हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन से बंधता है और पूरे शरीर में एच बी ओ टू के रूप में किसको पहुंचा रहा है, आपके ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट करा रहा है और सी ओ टू को बाहर ला रहा है। आंसर हो जाएगा यहाँ पे। अगला सवाल देखिए, एकाधिक विखंडन के द्वारा जो आपका मल्टीपल फिजन के द्वारा रिप्रोडक्शन होता है वो किसके अंदर नजर आता है?
ये क्वेश्चन कहाँ से लाई है? ये एएलपी वालों ने दिए 2018 में, ठीक है। चलो CO2 लिखा है नदीम, CO2 जब ऑक्सीजन पहुंचाएगा तो CO2 वहां से लेकर के भी आएगा, तो वही ब्लड हमारा CO2 को बाहर फेंकता है, यानी कि फेफड़ों को दे देता है कि लो भैया इसको एक्सहेल कर दो, सांस को बाहर छोड़ दो। समझ पा रहे हैं कहानी की नहीं? अगला सवाल है, प्लेनेरिया, प्लाज्मोडियम, राइजोपस या फिर ईस्ट, कौन इनमें से मल्टीपल फिजन कराता है? आप आंसर बी लगा रहे हो, प्लाज्मोडियम का लगा रहे हो, जो कि मुख्य तौर पे हमारी बॉडी के अंदर प्रोटिस्टा का एक एग्जाम्पल है, ठीक है। प्लेनेरिया आपका क्या है? एक टेपवर्म है, चपटे कृमि के अंदर आता है जानवरों में। राइजोपस एक कवक है, एक फंगस है, और ईस्ट भी हमारा क्या है? एक फंगस, एक कवक है, यूनिसेल्यूलर ये आपको दिखाई देती है। मल्टीपल फिजन की बात करेंगे जहां पर फिजन तो हो ही रहा है लेकिन बहुत ज्यादा दिखाई दे रहा है आपका प्लाज्मोडियम, आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। हाँ जी, पीडीएफ आपको मिल जाएगी RANKERS GURUKUL टेलीग्राम चैनल पे, अभी मैंने आप लोगों को दिखाया भी था, वही चैनल है जहां आपकी सारी की सारी पीडीएफ उपलब्ध करा दी जाएंगी। इस क्लास के नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है ना, मोर लिखा होगा, उसको क्लिक करोगे नीचे एक लिंक मिल जाएगी, वहां पर आप कर सकते हो। अगला सवाल है, निम्न में से कौन परजीवी के रूप में पौधों को क्या कर रहा है, यहाँ पर पोषण प्राप्त करता है पौधों से। पौधों से पोषण मलेरिया का परजीवी लेता है लाइस, ब्रायोफिलम या कसकटा, या फिर कसकटा हल्के में मत लेना। देखो जूलॉजी यानी कि जंतु विज्ञान से भी सवाल है और पादप विज्ञान से भी सवाल है, इन्होंने महत्वता दोनों को दी है और दोनों से सवाल बढ़िया वाले पूछे हैं। चलिए फिर कहोगे राधिका मैम आपने बताया नहीं है। देखो प्रैक्टिस करते रहो, प्रैक्टिस करते रहो, प्रैक्टिस मत छोड़ना। चाहे तुम्हें लग रहा है कि मैम नहीं हो पाएगा, तुम तब भी प्रैक्टिस यहाँ पर करते रहो। आपके नंबर अगर डेढ़ सौ बैठ रहे हैं लेकिन अभी भी जीएस में कमी लग रही है तो कमी को सुधार लो। जितना भी समय मिला है, अगर आप चाहेंगे ना, आपका अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस है तो आप हर तरह से उसको पार कर लोगे। समय निकालो, प्रैक्टिस करो यार ज़्यादा से ज़्यादा, और कोई भी इसकी अन्य कोई सोल्यूशन नहीं है, practice is the only key. आपसे कह रहा है nutrition from plant as a parasite कौन लेता है, तो भैया बिल्कुल सही है, जो कसकटा है ये एक परजीवी के तौर पे आपको यहाँ पर नजर आता है। याद रखना ये जूं जो होगी ना, ये तो हमारे बालों में, मानव के अंदर, इंसान के बालों के ऊपर रह के एक परजीवी का काम करती है। ये क्या करेगी, सारा पोषण इंसान के अंदर से लेती है। तो लाइस का एग्जाम्पल नहीं होगा, ये प्लांट का पैरासाइट पूछा है, आंसर हमारा ठीक है। Next question, which of the following is present in the centre of a flower? पादप के बिल्कुल बीचों बीच सेंटर में कौन उपस्थित दिखाई देता है? करेंगे आंसर? हाँ जी, सेंटर में कौन पाया जाता है? मैम एक बढ़िया सा फूल जो है ना, अगर वो हम देखते हैं तो यहाँ बीचों बीच में कुछ इस प्रकार से उपस्थिति दिखाई देती है। ये नीचे थैलेमस वाला भाग आपको दिख रहा है। सराउंडिंग में मेल गैमीट दिखाई देते हैं। कुछ हरी हरी सी पत्तियां होती हैं जो आपको कलियों के रूप में साइड में नजर आती हैं और कुछ रंग बिरंगी पत्तियां होती हैं जो किसी फूल में आप यहाँ पर देख ही पाते हो। तो ये अलग अलग प्रकार से कलियां खिल जाती हैं। तो बीच में कौन है? बीच में नजर आ रहा है हमको कार्पल, ये जो हमारा फीमेल गैमीट नजर आता है। तो बीचों बीच में सेंटर में कौन है भैया? फीमेल गैमीट है। सराउंडिंग में कौन है? मेल गैमीट दिखाई दे रहा है। ठीक है, अगला सवाल देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। किस फूल वाले पौधे में पत्ती के किनारों के साथ नॉच में कलियां उत्पन्न होती हैं? कौन से प्लांट्स ऐसे हैं where the buds are produced in the notches along the leaf margin? Rose, bryophyllum, banana या ब्रायोफाइटा? या फिर ब्रायोफाइटा कर दो जल्दी से उत्तर। बहुत ही बढ़िया, सी आंसर लगा रहे हैं। बिल्कुल सेंटर में पुंकेसर नहीं होता भाई, स्त्री केसर होती है। चलिए बिल्कुल सही, बी आंसर लगा रहे हैं। ब्रायोफाइलम के अंदर होता क्या है ना, सराउंडिंग में कुछ ऐसे नॉचेस पाई जाती हैं पत्ती के अंदर, किनारों पर, बिल्कुल किनारों पर। तो ये आप यहाँ पर कह सकते हो कि ये जो नॉचेस हैं यहीं से क्या हो रहा होगा, इसका बड्स जो हैं वो छोटे छोटे से बनते हुए नजर आते हैं। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ब्रायोफाइलम इसका सही। अगला सवाल है कि कौन से ऊतक में कोशिकाएं जीवित हैं? देखो भाई ध्यान देना जरा, जीवित भी हैं, लंबी भी हैं और कोने पर अनियमित रूप से मोटी दिखाई देती हैं। पैरेन्काइमा, स्क्लेरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा या फिर एरेन्काइमा। हाँ भाई जल्दी जल्दी से बताओ, चीजें क्लियर हो रही हैं सभी को? हो रही हैं तो अपने हर दोस्त यार तक क्लास को पहुंचाकर जरूर से आइएगा, सेशन को शेयर जरूर करिएगा और अंगूठे वाला बटन दबा देना दिल से, ईमानदारी से। और मैं यही चाहूंगी कि आप सभी की तैयारी बिल्कुल फ्री में पूरी तरह से यूट्यूब से हो जाए, एएलपी में सिलेक्शन कहीं से भी कहीं तक ना रुके। आप अपने इस चैनल को सब्सक्राइब वाला बटन दबा देना कि कल को ये ना बोलना कि मैम मेरी ना क्लास कब हुई थी मुझे पता नहीं चला। तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन वाला बेल आइकन को प्रेस जरूर से कर दीजिएगा। बाकी आपके सारे कोर्सेज आरजे विक्रमजीत एप्लीकेशन पर चल रहे हैं। आपका कॉम्बो स्पेशल भी है जहां आपके completely maths, reasoning, GK, GS या हम बात करें आपके कम, इंग्लिश की सारी पूरी तैयारी आपको मिलकर के कराई जा रही है।
फिलहाल इस सवाल का उत्तर क्या हो जाएगा? देखो लिविंग सेल है, एलोंगेटेड है और थोड़े से मोटे हैं ना, वो कहलाते हैं कॉलेनकाइमा के सेल, क्योंकि तीन प्रकार के हैं। सबसे पतले जो मुझे दिखाई देते हैं वो पैरेन्काइमा है, उससे मोटे थोड़े से आपको कॉलेनकाइमा दिखाई देंगे और ये सबसे ज़्यादा कठोर होते हैं, इनके अंदर बिल्कुल भी स्पेस नहीं है और ये डेड है। तो लिविंग पूछा है तो या तो पैरेन्काइमा होगा या फिर कॉलेनकाइमा होगा। तो इतना तो मैम हम पहले ही समझ गए। अभी भी तुमने क्या करा भाई, सब बी के साथ चले गए, स्क्लेरेन्काइमा के साथ चले गए। देखो वो तो डेड है ना, ये तो होगा ही नहीं आंसर में, इसीलिए हमने कॉलेनकाइमा आंसर करेक्ट किया। ठीक है, अगला सवाल देखिए, ऊतक क्या है? सेल यहाँ पर जब हम बात करते हैं तो बेसिक इकाई है, लेकिन टिश्यू क्या है ये आपसे पूछ रहा है। जल्दी से बताओ भाई, टिश्यू क्या है? कोशिकाएं जो मूल रूप से समान है लेकिन रूप और कार्य में भिन्न है। कोशिकाएं जो मूल रूप से भिन्न है लेकिन रूप और कार्य में समान है। बाकी ऐसी कोशिकाएं जो मूल रूप और कार्य दोनों में भिन्न है या फिर दोनों में समान दिखाई दे रही हैं। तो फिलहाल हर एक चीज को बहुत ध्यान से जब हम समझते हैं तो हमें उत्तर जो है पता चलता है। टिश्यू किससे बना? सेल से बना। ऐसे सेल जो स्ट्रक्चर में भी समान है और काम भी सेम कर रहे हैं, मतलब मैम रूप में भी समान है और कार्य भी समान कर रहे हैं, same structure and same function. मेरे पास कुछ सेल्स थे, मैंने मिला दिया और क्या बन गए मैडम? एक टिश्यू बन के तैयार हो गए। क्लियर है कहानी? आ जाओ अगले सवाल पे। किस प्रकार का प्रजनन अधिक भिन्नता उत्पन्न करने की अनुमति देता है? डिफरेंसेस आ जाते हैं कि मैम भाई बहन सब क्या है, अलग अलग दिख रहे हैं। ऐसा तो नहीं है कि तुम्हारा भाई तुम्हारी बहन सब एक जैसे दिखाई दे रहे हो, कुछ तो अंतर होगा ना कि कुछ गुण माँ बाप से, किसी को मम्मी से मिले हैं, किसी को पापा से मिले हैं, ऐसा होता है कि नहीं होता? और जब ऐसा होता है तो याद रखिएगा कि यहाँ पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन दिखाई दिया है, तभी हमें क्या दिखाई देता है, कुछ हद तक वेरिएशन यानी कि भिन्नता नजर आती है। ठीक है, भिन्नता नजर आती है। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा? Option number D, sexual reproduction यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। एक बात बताओ, तुम सब हैशटैग को ट्वीट कर रहे हो कि नहीं? भाई अगर नहीं कर रहे हो ना तो इस काम को जरूर करना। आपका रेलवे की भर्ती को बढ़ाने के लिए जो हैशटैग दिया हुआ है उसको लगातार आप ट्वीट यहाँ पर जरूर से करते रहें। अगला सवाल है कि मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म इनमें से कौन सा है? मल्टी सेल्यूलर का मतलब क्या होता है? बहुकोशिकीय। अब बहुकोशिकीय की जब ये बात करेगा तो उसमें कौन सा दिख रहा है? अगेरिकस, साइनोबैक्टीरिया, माइकोप्लाज्मा या फिर पैरामीशियम? जल्दी जल्दी से बताओ। चलो, जिसे भी लगता है ना कि बायोलॉजी समझ में नहीं आती, बायो के अंदर बहुत सारे टफ टफ वर्ड्स होते हैं, सिर्फ शब्दों को समझने का खेल है। आपकी पूरी तैयारी बेसिक से एडवांस तक मैं आपको करवा रही हूँ, चाहे आप आरजे विक्रमजीत ऐप से जुड़े हैं या आप हमारे रेगुलर क्लासेस से जुड़े हैं, बिल्कुल बेसिक से। तो जिसको भी डर लगता है ना भाई, कल सुबह ग्यारह बजे क्लास होगी, अपने सेम टाइम पे उस क्लास के अंदर ज़रूर से आ जाना, आपके सारे दुख दर्द पीड़ा को दूर कर दिया जाएगा।
अभी फिलहाल आंसर जो आ रहा है वो आ रहा है आपका मल्टी सेल्यूलर पूछा है तो भाई अगेरिकस। मशरूम कौन कौन खाता है? क्योंकि अगेरिकस को ही हम क्या नाम देते हैं? मशरूम का। और यही क्या है, एक बहुकोशिकीय जीव हमें दिख रहा है, ये है मशरूम। ठीक है, मशरूम दिखता कैसा है? कुछ इस प्रकार से, यही होता है ना। तो मशरूम कवक के अंदर आता है। एक्चुअली में तुम क्या खा रहे हो? एक कवक खा रहे हो, ये समझो जरा। ये आता है कवक जगत में, फंगस के अंदर। तो मशरूम है। साइनोबैक्टीरिया एक प्रकार का जीवाणु है, यानी कि बैक्टीरिया है। माइकोप्लाज्मा ही साइनोबैक्टीरिया कहा जाता है। ये सबसे छोटा या सबसे छोटी कोशिका, स्मॉलेस्ट सेल के रूप में जानी जाती है। और पैरामीशियम जो है ये हमारा आता है प्रोटिस्टा जगत के अंदर, एक चप्पल के जैसा दिखने वाला, कुछ ऐसा सा दिखाई देगा। इसके ऊपर क्या होते हैं, छोटे छोटे से सीलिया जो है वो यहाँ पर लगे हुए होते हैं। तो ये आता है प्रोटिस्टा जगत के अंदर, माइकोप्लाज्मा जीवाणु है और अगेरिकस एक मशरूम दिखाई देता है। कवक जगत में ही जो कोशिका मल्टी सेल्यूलर है वो मशरूम है या फिर फफूंद है। आप कहते हो ना फफूंद लग गई, खाना सड़ गया, ब्रेड को कुछ दिन छोड़ दिया था, ब्रेड जो है वो सड़ने लग गई, खराब हो गई, ग्रीन कलर की फंगस लग गई, वो फफूंद भी फंगस में आती है। और जो तुम डोसा इडली इनका बैटर बनाते हो, इनको भटूरों को फूलने के लिए छोड़ देते हो कि थोड़ा सा स्पंज ही बन जाए ब्रेड, वहाँ पर जो ईस्ट आती है, जो खमीर उठती है, वो भी आपकी एक प्रकार की कवक है। ठीक है, बरसात में होती है, जी हाँ बिल्कुल होती है। तो कुछ इसी प्रकार से चीज़ें हैं। फिलहाल याद रखिएगा आंसर हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। जो ब्रेड पे फफूंद लगती है, अगर उसके बारे में पूछेगा कि ब्रेड मोल्ड का नाम क्या है, ब्रेड पर लगने वाली फफूंदन का नाम क्या है, तो आप बताएंगे राइजोपस। ठीक है, राइजोपस कहा जाता है। ठीक है भाई, अगला सवाल देखो, देखो कुछ इस प्रकार से दिखती है। हमेशा ना हर चीज़ खाने की मत सोचा करो कि मैम लिया दिया और हर चीज़ लेके खा लिया। अरे भाई, इनमें से कुछ ऐसी भी होती हैं जो कि पॉइजनस होती हैं, जहरीली होती हैं। तो कुछ खाने योग्य होती हैं और कुछ आपकी जहरीली भी देखी जाती हैं। अगला सवाल देखते हैं, पार्थिनोकार्पी कैसे डिफाइन करोगे? क्या है पार्थिनोकार्पी? इन्हें भटूरे याद आ रहे हैं देखो। हाँ भाई, मजा आ रहा है कि नहीं? Kavita ma'am H P set course नहीं बेटा, अभी हरियाणा वाली नहीं है आपके, लेकिन बाकी आपके जो यूपी पुलिस की तैयारी है, एसएससी जीडी की तैयारी है, आपके अन्य रेलवे एग्जाम्स की है, ये सभी चीज़ें आपको कराई जा रही हैं। ठीक है मैम, कल ऑफलाइन क्लास है क्या? हाँ सच्ची, कल ऑफलाइन क्लास है आपकी। ठीक है भाई, कल ऑफलाइन क्लास जो है वो रहेगी। चलो आंसर कर दो एक बार फटाफट से।
पीडीएफ कहाँ मिलेगी? RANKERS GURUKUL टेलीग्राम पे। देखिए पार्थेनोकार्पी के बारे में पूछ रहा है। यूजुअली हम क्या देखते हैं, निषेचन होता है, एक स्पर्म है, एक ओवम है, फर्टिलाइज होगा, जाइगोट बनाएगा। अगर मैं तुमसे कहूँ कि फर्टिलाइजेशन हो ही नहीं रहा है तो फर्टिलाइजेशन नहीं हो रहा है, मतलब मादा गैमीट में कुछ ऐसे चेंजेस हुए जो कि डायरेक्टली क्या बना रहे हैं, जाइगोट को बना रहे हैं। तो पार्थेनोकार्पी हमारे फल का विकास हो रहा है किसके आ, किसके साथ? बिना निषेचन के, development of fruit without fertilization. कुछ ऐसे फल भी बनते हैं जिनमें निषेचन की क्रिया देखने को नहीं मिलती। ऐसे कुछ जीव भी होते हैं, जैसे मैं छिपकली की बात करूं, ठीक है, आपके लिजर्ड हो गया, कुछ हनी भी हो गई, मधुमक्खी हो गई, इन सबको हम पार्थेनोजेनेसिस नाम की क्रिया से बनते हुए देखते हैं। मतलब इनके अंदर क्या हो रहा है, निषेचन नहीं हो रहा भाई गैमेट्स में, डायरेक्टली जाइगोट का फॉर्मेशन जो है वो दिखाई दे रहा है। ठीक है, ऑफलाइन क्लासेस आपकी मुखर्जी नगर में चलती हैं दिल्ली में। चलो अगला सवाल बताओ, एंजाइम्स क्या है? विटामिन है, प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट है या फिर आपके फैट कहे जाएंगे? एंजाइम्स की अगर हम बात करें तो एंजाइम्स किसकी कैटेगरी में आता है? जल्दी जल्दी से बताओ एक बार। आप सबने एक चीज सुनी होगी कि जितने भी प्रोटीन होते हैं इनके बहुत सारे काम होते हैं। प्रोटीन आपको शरीर में विकास कराने में भी मदद करेगा, प्रोटीन हमारा एक इंसुलिन के तौर पे हार्मोन भी बन जाता है, प्रोटीन ही हमारे एंजाइम के तौर पे भी काम करते हैं, प्रोटीन हमारे एंटीबॉडी भी है, मतलब बहुत सारे काम है इसके। देखो मसल डेवलपमेंट में, शरीर के ग्रोथ में, एंटीबॉडी के तौर पे भी ये आपको दिखाई देता है, आपको हार्मोन भी एक इंसुलिन दिखाई दे जाता है, ठीक है, ये भी प्रोटीन है। आपसे कहेगा भाई एंजाइम है कि नहीं, तो एंजाइम भी है, ये आपके ग्रोथ में भी हेल्प कर रहे हैं। मतलब प्रोटीन के काम तो बहुत सारे हैं, मगर ये जितने भी एंजाइम्स होते हैं ना, डेफिनेटली जब मैं यहाँ लिख ही रही हूँ तो सारे एंजाइम्स क्या होते हैं मैम, प्रोटीन होते हैं, सारे एंजाइम प्रोटीन होते हैं। बट इसका स्टेटमेंट अगर मैं बदल दूं कि क्या सारे प्रोटीन्स एंजाइम है, नहीं, क्योंकि प्रोटीन के तो बहुत सारे काम दिखाई देते हैं। तो याद रखना ये एंजाइम क्या है, कभी घर में कलेश हो और वहां पे आके कोई आग में घी डाल दे, वो वाला काम करते हैं, ये एंजाइम वही है। कोई रिएक्शन चल रही थी, बढ़िया करके चल रही थी मैम, उसमें जाकर के ना एक कैटलिस्ट की तरह काम कर देता है, उसके रेट को या तो बढ़ा देगा या घटा देगा, शुरू नहीं करेगा, शुरू बिल्कुल नहीं करेगा ना खत्म करेगा, उसके रेट को या तो बढ़ावा दे देगा या उसको बिल्कुल कम कर देगा। तो उसे यहाँ पर आपका देखा जाता है एंजाइम के रूप में। जैसे एक छोटा सा एग्जाम्पल देखते हैं, आपने कहा मैंने खाना खाया, खाने में खाई थी रोटी, रोटी के अंदर क्या था, स्टार्च था, था कि नहीं? तुमने जैसे ही खाना खाया, ये स्टार्च मुख में किस एंजाइम के थ्रू, लार में एक एंजाइम था, एंजाइम कौन सा था, लार अमाइलेज। अब लार अमाइलेज ने क्या किया, इस स्टार्च को किसमें तोड़ दिया? माल्टोज में तोड़ दिया। तो जब ये माल्टोज में टूट रहा था ना, अगर ये नहीं होता तो ये कभी नहीं बदलता, ये कभी नहीं बदलता, याद याद रखिएगा इस बात को। तो सभी एंजाइम प्रोटीन की तरह आपको दिखाई देते हैं और इन्हीं का काम क्या होता है, रिएक्शन को बढ़ा दें या घटा दें, इसके रेट को, ठीक है, आपके अभिक्रिया की दर को बढ़ा देगा या फिर घटा देगा। क्या मेरी बात क्लियर है? हाँ बिल्कुल। लार अमाइलेज को ही हम एक और नाम देते हैं टाइलिन का, टाइलिन इसको यहाँ पे कहा जाता है। देखो याद रखना, कम से कम तीस प्रतिशत जो पाचन है आपका वो किसके द्वारा होता है? लार अमाइलेज के द्वारा होता है। मुख में ही पाचन जो है वो शुरू हो जाता है, लेकिन अगर एंजाइम नहीं होगा तो मैम कोई भी रिएक्शन जो है वो काम नहीं करेगी, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल, this is a part of male reproductive system in plant. तुम देख रहे हो प्लांट में रिप्रोडक्शन से कितने सवाल पूछ लिए, तो बेसिक्स अपने को फल फूल तो याद ही रखने हैं कि मैम फूल में कौन सा मादा जनन अंग है, कौन सा नर जनन अंग है, कौन सा आपका बीच में पाया जाता है और किस प्रकार से आपकी जो रिप्रोडक्शन की प्रोसेस है, पॉलिनेशन की प्रोसेस है, वो दिखाई दे रही है। ठीक, चलिए लगाइए उत्तर इसका। यहाँ पर क्या होगा कि नर प्रजनन प्रणाली, स्टाइल, स्टिग्मा, ओवरी या फिर स्टेमन। जल्दी से बताओ। ये सब previous year question है। देखो मैं एक ही चीज कहूंगी, आपका पीवाईक्यू जानना जरूरी क्यों है कि तुम जल्दी एएलपी की तैयारी करने, तुम पहली बार जा रहे हो। आप में से कई सारे ऐसे होंगे जो बिल्कुल फ्रेशर होंगे, जिन्होंने शायद पिछले पाँच सालों में एएलपी का पेपर हुआ ही नहीं है मैम, तो हमें पता ही नहीं था। हमने अब पहली बार देखा है कि एएलपी की भर्ती आई है, हम अभी अभी अपने आईटीआई को पूरा करके आए हैं, हमें पेपर देना है। जब आप पेपर देने बैठते हो ना, उससे पहला चरण क्या होना चाहिए, हम ये समझें उस पेपर की डिमांड क्या थी। आज से पहले जब 2018 में हुआ था तो आपका एक जो लेवल सेट हुआ था वो कुछ इस प्रकार का था, जिसमें हम ये देख रहे हैं कि आपके सभी पेपर के जो सवाल हैं वो दसवीं लेवल तक के पूछे जा रहे हैं कि टेंथ की साइंस मेरे को अच्छे से करनी है, तो दसवीं तक की विज्ञान जो है वो आपका लेवल पूछा जा रहा है। कोई हायर एडवांस लेवल नहीं है कि मैम पीएचडी का हो या आपको नीट की तैयारी करवाई हो या जेई की तैयारी करवाई हो, वो नहीं है लेवल। ठीक, तो हमें सबसे पहले इनके थ्रू ये अंदाज़ा लगा कि हमसे पूछा क्या गया था और किस स्तर तक गया था। इस टॉपिक में भी अपने आप बहुत सारी चीज़ें हैं इन डिटेल, बट हमें वो जानना है जो इम्पोर्टेंट है। तो इसीलिए कभी भी ना कहते हैं दस किताब लेके बैठा हूँ, दस किताब नहीं लेनी, एक किताब को दस बार पढ़ना है। प्रीवियस ईयर घोट के बढ़िया तरीके से आपने याद कर लिए, समझ लिए, समझ में आ गया कॉन्सेप्ट। उसके बाद जितनी भी थ्योरी चल रही है उस थ्योरी को ही बार बार रिवाइज करना है। डेली क्लास चलती है ना, उसके बाद में जो पीडीएफ मिलती है उस पीडीएफ को पढ़ो, रिवाइज करो, और आधी से ज़्यादा चीज़ें तुम्हारी क्लास में तुम्हें याद कराई जाती हैं। तो बस इतना सा काम करना है।
ठीक है, आंसर है नर प्रजनन प्रणाली, इसको हम स्टेमन का नाम देते हैं। अभी ये डायग्राम हमने बनाया भी था, देखो इधर कुछ इस प्रकार का है। ये दो भाग होते हैं इसके, ऊपर वाला भाग को कहा जाता है एंथर और नीचे वाले को कहते हैं फिलामेंट। इसको पुंततु का नाम देते हैं और इसको कहा जाता है पराग कोश। इस पराग कोश के अंदर छोटे छोटे से दाने पाए जाते हैं, उन छोटे छोटे से दानों को नाम देते हैं पोलन ग्रेन, यानी कि हमारे परागकण। सूरजमुखी में आप सभी ने देखे होंगे कि बिल्कुल बीच में छोटे से दाने नजर आते हैं, वही है हमारे परागकण। तो पोलन ग्रेन परागकण जो होते हैं यही एक नर युग्मज का काम करते हैं। अगर रीजनिंग की भाषा में कहें कि जैसे मेल में स्पर्म है, ऐसे ही फ्लावर में पोलन ग्रेन है। समझ गए कि स्पर्म जैसे काम करता है मेल गैमीट का, ऐसे ही यहाँ पर जो आपका पोलन ग्रेन है ये काम कर रहा है मेल गैमीट का, नर युग्मज का। ये आपका जो है वो मुख्य ऑर्गन है जो आपका मेल ऑर्गन यहाँ पर कहा जाता है। और इन परागकोश और पुंततु को अगर मिला दिया जाए तो जो नाम बनता है उसे हम कहते हैं स्टेमन। हिंदी में बात करें पुंकेसर। ठीक है, ये दो लोब का नजर आता है, इसको अगर आप कट करोगे तो कुछ इस प्रकार से चार लोब आपको यहाँ पर नजर आते हैं। इन सब में छोटे-छोटे से परागकण जो हैं, पॉलन ग्रेन जो है वो यहाँ पर बैठे होते हैं। क्या मेरी बात सभी को क्लियर हो रही है? <laughs> चलो आते हैं अगले सवाल पर कि हाइड्रा का रिप्रोडक्शन कैसे होता है। सबके हमने पढ़ लिए, हाइड्रा में जो प्रजनन है वो कैसे दिखाई देगा, जल्दी से बताओ। मैम फिफ्टी का ये होगा, प्लीज चेक कर लीजिए। अच्छा बिल्कुल, चलो भाई क्या कह रहे हैं ये क्वेश्चन नंबर पचास का। देखो भाई इसके अंदर जो पूछ रहा है ना कि कौन सा भाग ट्रांसपोर्ट करता है, प्लाज्मा के अंदर ही सब कुछ है, लेकिन मेनली अगर हम आरबीसी की बात करें तो आरबीसी ऑक्सीजन के ट्रांसपोर्ट को कराता है और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर लेकर के जाता है। तो क्वेश्चन में उसने तीनों चीजें पूछी हैं, तो प्लाज्मा के अंदर अमीनो एसिड भी है, वेस्ट भी है। डेफिनेटली ये जो प्लाज्मा है इसी के अंदर हमारा आरबीसी का भाग आता है। तो स्पेसिफाई करेगा ऑक्सीजन के लिए तो तुम आंसर लगाओगे आरबीसी का। ओवरऑल अगर आप पूछते हैं तो प्लाज्मा के अंदर ही ये सारी चीजें जो है वो पाई जाती हैं। तो आप आंसर इसका यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है उसको भी लगा सकते हैं। ठीक है, चलो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ये भी आपका जो आंसर है वो देखा जाएगा। लेकिन मेनली अगर ऑक्सीजन की बात करेगा तो हमेशा याद रखना कि ऑक्सीजन आपके, क्योंकि एक ब्लड के अंदर वो कोशिका जो पहुंचा रही है और जो वापस लेकर आ रही है, इन दोनों चीजों पे क्लैरिटी रखना। ठीक है, चलिए क्या आंसर होगा? अभी पूछा है हाइड्रा का रिप्रोडक्शन किससे होता है। देखो हाइड्रा को जरा पहले देख लेते हैं। ये है हाइड्रा, ये आपको पूरा एक जानवर है, पहली चीज तो प्लांट नहीं है, पा-, पादप नहीं है। ये आता है हमारे सीलेंट्रेट्स में। सीलेंट्रेटा नाम से एक संघ है जंतु जगत का, उस संघ के अंदर ये आता है और इसके अंदर होता है अलैंगिक जनन जिसका नाम है बडिंग। अब बडिंग मतलब क्या कह रहे हैं हम, बड कैसे बन रहे हैं? तो देखो इधर, ये पूरा का पूरा आपको प्लांट, ये एनिमल दिख रहा है, ये इसका छोटा सा एक भाग निकला, फिर ये बड़ा हुआ और बड़ा हुआ और जाकर के क्या हो गया, इससे डिटैच हो गया, इससे बिल्कुल अलग हो गया। और अलग हुआ तो इसी ने अपना एक पूरा अलग भाग ग्रो कर लिया है, यानी कि ये अब क्या कर सकता है, ये अपने आप में एक पूरा का पूरा बॉडी बना के तैयार हो चुका है। तो याद रखना यही है, ठीक है, यही है जो कि आपके बॉडी के अंदर क्या काम कर रहा है, अलैंगिक जनन वाला कार्य यहाँ पर कर रहा है। इसी को हम नाम देते हैं बडिंग का। ये एक छोटा सा बड ही तो बना था पहले, ये भाग एक छोटा सा बड ही तो बना था, तो इसी को कहते हैं अलैंगिक प्रजनन। याद रखिएगा ये सारी चीजें आपको पेपर में मदद करने वाली हैं। अगला सवाल जो है वो आपसे पूछा है माइटोसिस के बारे में। माइटोसिस जिसे हम कहते हैं समसूत्री विभाजन। समसूत्री विभाजन जिसके अंदर हमें क्या दिखाई देता है कि क्रोमोसोम्स के बारे में कह रहा है कि भाई ये बताओ कि, अ, समसूत्री विभाजन की उस अवस्था का नाम बताइए जिसके दौरान विभाजित कोशिका के गुणसूत्र भूमध्य रेखीय प्लेट पर स्थित हो जाते हैं। ये सवाल आपके सामने यहाँ पर दिख रहा है, बताएं। सीएचएसएल की तैयारी करवा दीजिए भाई। आपके आरजी विक्रमजीत ऐप पे ना सारा कुछ चल रहा है, मतलब एक दो नहीं, देखो सारी क्लासेस जो हैं वो चल रही हैं। मैं आपको एक एक चीज़ बता दूं कि कल सुबह ग्यारह बजे तो ये क्लास आपकी होने वाली है। इसके अलावा जब आप एप्लीकेशन पर जाओगे ना तो आपका ये देख पा रहे हो आप कंप्लीट जीएस स्पेशल बैच चल रहा है जिसमें आप अपनी पूरी तैयारी को हमारे साथ जुड़कर कर सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि मैम आरपीएफ में पचास नंबर की साइंस आनी है, पचास नंबर की जीएस आनी है, तो वो जीएस कहाँ से करूँ? पूरी टीम है, दीपक सर हैं, शिवान सर हैं, मैं आपको बायो करा रही हूँ, पुष्पेंद्र सर आपको पूरा फिजिक्स केमिस्ट्री करा रहे हैं, सर कंप्यूटर यहाँ पे करा रहे हैं, मतलब कंप्लीटली टीम आपको जीएस की बढ़िया वाली तैयारी करा रही है। ये बैच आपका चल रहा है आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन पे, जिसकी वैलिडिटी दो साल की रहने वाली है और ये हेल्पलाइन नंबर है, इस पे संपर्क करके आप बात कर सकते हो, ठीक है। इस पे संपर्क करके कुछ भी समस्या रहती है आप यहाँ पर बात कर सकते हैं। और अगर आपको लग रहा है कि मैम नहीं, गणित, रीजनिंग, इंग्लिश सब कुछ होना चाहिए, तो तुम्हारा ये कॉम्बो स्पेशल बैच है। इस बैच के अंदर प्रीलिम्स और मेंस दोनों की, यानी कि कंप्लीट हर एक सरकारी एग्जाम को टारगेट करते हुए तुम्हारी तैयारी कराई जाती है, जिसमें विक्रमजीत सर आपको रीजनिंग करा रहे हैं, आदित्य रंजन सर आपकी पूरी मैथ्स करा रहे हैं, प्रशांत सर इंग्लिश करा रहे हैं और पूरी जीएस की टीम आपकी है ही है। तो आप सभी इस बैच के साथ जुड़ करके जो भी परेशान हो रहे थे कर सकते हो तैयारी यार, तैयारी ही करनी है मैम और पेपर निकालना है, बस दो चार चीज़ें जो हैं वो हमें यहाँ पर ध्यान रख के चलनी है कि कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी है। लगातार कुछ क्या करते हैं, शुरुआत में बहुत बढ़िया जोश कि नहीं इस बार एग्जाम निकाल दूंगा, मतलब नॉर्मल रेलवे क्या मैम मैं यूपीएससी निकाल दूंगा। धीरे धीरे करके जब वक्त आगे बढ़ता है ना तो वो तैयारी में जो मोटिवेशन है वो कहीं ना कहीं तुम्हारा कम होता चला जाता है। तुम्हें लगता है सिलेबस बहुत है, अब क्या करूँ, वो जो तुम घबराते हो उन सभी चीज़ों को हमें नहीं करना है। लगातार चाहे कम पढ़ो, डेली तीन घंटे निकाल रहे हो बहुत है, लेकिन लगातार पढ़ना है। तो लगातार तैयारी आपकी इसी प्रकार से चल रही है, आप लोग जुड़ करके कर सकते हो। बाकी आप लोगों का मैं एक चीज़ और यहाँ बता दूं, RANKERS GURUKUL कैंपस भी है। आप अगर चाहते हैं ना कि हम मैम यहीं रहकर खाना पीना रहना सब कुछ यहीं है, अपनी तैयारी करना चाहते हैं, तो RANKERS GURUKUL का कैंपस जो है वो आपको पूरी प्रिपरेशन करा रहा है, संपूर्ण समाधान आपका है। इसके लिए आपका ये हेल्पलाइन नंबर है, चाहो तो इस पर संपर्क कर लेना। लाइब्रेरी की सुविधा भी आप लोगों के लिए इसमें मिलती है। आप अपनी लाइब्रेरी ज्वाइन करना चाहते हैं तो सिर्फ लाइब्रेरी में बैठ करके आप अपनी प्रिपरेशन को कर सकते हो। तो बहुत सारी फैसिलिटीज़ आप सभी के लिए RANKERS GURUKUL के द्वारा दी गई हैं। बाकी रेगुलरली तो हम अपनी क्लासेस को कर ही रहे हैं, और जो अभी तक नहीं जुड़ पाए थे उनको मैं वापस से एक बार बता दूं कि ये आपका चैनल है। इस चैनल पर ही देखो, आप क्लास के नीचे ये जो मोर वाला बटन है इस पे जाओगे तो हर एक चीज़ का जो लिंक है वो आपको यहाँ पर दिया हुआ है। ठीक है, कि अगर हम बात करें टेलीग्राम की कि टेलीग्राम कैसे है, तो टेलीग्राम के लिए आपकी ये लिंक रही। RANKERS GURUKUL का कंप्लीट आपका ये जो लाइव चैनल है इस पर जुड़ करके आपकी पीडीएफ क्लास के बाद तुरंत से आपको मिल जाएगी। बाकी जितनी भी क्लासेस हैं, जो भी बच्चे नए हैं जिन्हें भी नहीं पता है, तो ये क्लास आपकी प्रॉपरली इसी चैनल पे चल रही है, लाइव क्लासेस हैं। बाकी देखो प्लेलिस्ट के अंदर अब तक जितनी भी क्लासेस हुई है ना, इधर सुन लो भाई, ये देखो आरपीएफ कांस्टेबल की ये पूरी एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, ग्यारह वीडियो है इसके अंदर, इन सबको देख लेना। कल एक और जुड़ जाएगी जो सुबह ग्यारह बजे होगी। तो इस प्लेलिस्ट में आरपीएफ एएलपी प्रॉपरली तैयारी आपको कराई गई है। ठीक है, मिशन दो हज़ार चौबीस चल रहा था जिसके अंदर ये रहा आपका मिशन दो हज़ार चौबीस, पूरी एसएससी को टारगेट करते हुए पढ़ाया है इसमें सब कुछ है। मैम पढ़ना है हमें, हमें लगातार अपनी प्रिपरेशन को ऐसे करना है जैसे मैम हमारा यही अटेम्प्ट आखिरी अटेम्प्ट है, दूसरे के बारे में सोचना भी नहीं है। ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि हर एक इन्फॉर्मेशन आप तक मिल जाए। बाकी देखो भाई, ये सवाल आपका था कि माइटोसिस की कौन सी ऐसी फेज है जहां इक्वेटोरियल प्लेट पर आपके जो क्रोमोसोम्स हैं वो लाई करते हैं। ये सवाल आज आप मुझे बताने वाले हो क्लास के खत्म होने के बाद होमवर्क में। मतलब ये क्वेश्चन क्या है, होमवर्क क्वेश्चन है जो आप बताने वाले हैं आज इस क्लास के खत्म होने के बाद। क्लियर है सबको? फटाफट से बताओ।
तो बस एक ही काम करना है, लगातार अपनी तैयारी में जुड़ना है, इस क्लास को अटेंड करना है। इसका आंसर जो है वो कल सुबह ग्यारह बजे जो आपकी क्लास रहेगी उसमें मैं आपके लिए डिस्कस करने वाली हूँ, तो ज़रूर से मिलना, जुड़ना। और बाकी तो हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, परेशान मत होना, अपने हैशटैग को फॉलो करते रहना। और उससे पहले मुझे ये बता दो, क्लास करने में मज़ा आया कि नहीं भाई? जल्दी जल्दी से एक बार बताओ, क्लास करने में मज़ा आया? प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो भी मेन थे आपके NTPC, group D, RPF, ALP सब में मदद करने वाला है। ये एएलपी के जितने भी पूछे गए थे वो पूरे बायोलॉजी वाले पोर्शन जो है वो मैंने आपको यहाँ करा दिया है। ज़रूर से अपने रिवीजन को करना और कितनी गलती हुई इनका अंदाज़ा करके उस सारे टॉपिक को रिवाइज कर लेना। कहते हैं नॉर्मली थ्योरी पढ़ के सवाल हर कोई लगा लेता है, हर कोई कर लेता है, अलग क्या कर रहे हो तुम? तुम्हें करना है रिवर्स साइकोलॉजी को फॉलो कि एटलीस्ट जो भी मेरे पार्ट गलत हो रहे हैं ना क्वेश्चंस मॉक टेस्ट में, उनको मैं जाऊं और फटाफट से उस टॉपिक को यहाँ पर रिवाइज करूँ। तो इस काम को करते रहिए लगातार। RANKERS GURUKUL पर सभी चीज़ें आपको उपलब्ध कराई जाएंगी। बढ़ चढ़ कर हिस्सा लो, अपने सभी दोस्त यारों से करवाओ। इंक्रीज रेलवे ALP vacancy, आई बड़ा, आर बड़ा, एएलपी पूरा बड़ा, वी बड़ा, ये काम कल से शुरू हो चुका है। जितना ज़्यादा करोगे उतना ज़्यादा हमें ही यहाँ पर क्या मिलने वाला है, फ़ायदा मिलने वाला है। आप सभी के लिए जो वैकेंसी है वो यहाँ पर बढ़ा दी जाएंगी, ठीक है। चलो तो मिलते हैं आप लोगों से कल सुबह ग्यारह बजे। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना और सेशन को, सेशन के बाद ऑफलाइन कमेंट करके ज़रूर बता देना इस क्वेश्चन का आंसर भी और क्लास कैसी लगी। तब तक के लिए have a very good night, thank you so much.